की तरफ़ और बहुत ही तेज़ी, चतुराई तरीके से एक सिंगल ले लिया है। अगली गेंद डालते हुए डेवन अगली गेंद डालते हुए लिटिल फिनलान को। क्या फिनलान पावर प्ले का सही से इस्तेमाल करके Ireland को एक अच्छा स्कोर देंगे, क्योंकि Ireland भी बहुत खतरनाक टीम है। हम जैसे हिसाब से मैंने ट्रैक्टर को देखा और भी बारबी सॉरी बारबरी <laughs> बारबलिनी भी बारबलिनी भी अच्छा खेला उन्होंने अच्छा खेला, लेकिन इस हिसाब से Ireland अगर आज अगर हरा देती है New Zealand को तो उनके नेट रन रेट घट जाएगा। लेकिन तब भी चांस है कि New Zealand तो जाएगी जाएगी सेमीफाइनल में। और आप लाइव चैट में कमेंट करें कि आज का मैच कौन जीतेगा, New Zealand की Ireland. और यहाँ पे तीसरी गेंद डालते हुए लिटिल फिनलान सॉरी लिटिल फिनलान को लेंथ बॉल डाली है और कोई रन नहीं। ड्राइव करने की कोशिश, लेकिन असंभव रहा उनका ये प्रयास कवर की दिशा में। बहुत बहुत ही तेज गेंद डाली थी लिटल ने, लेकिन बहुत गंदा प्रयास रहा फिनलान का। यहाँ पे New Zealand के दो रन हो चुके हैं।
हम आगे वापस, कुछ हो गया था, फिर से कुछ हो, हो ही रहा है हमारे साथ तो हो ही रहा है। कुछ ढंग का हो ही नहीं रहा हमारी ज़िंदगी में, लेकिन हम करेंगे ढंग का अपनी ज़िंदगी के। और यहाँ पे New Zealand के दो ओवर के बाद ग्यारह रन हो चुके हैं। फिलहाल तीन रन मार चुके हैं छह गेंदों पे और डेवन कॉनवे चार रन मार चुके हैं छह गेंदों पे। और अगर हम पिछले ओवर की बात करें तो पहली बॉल चौका खाया था लेग बाय के थ्रू, दूसरी गेंद पे कोई रन नहीं, तीसरी गेंद पे भी कोई रन नहीं और मार्क एडार बॉलिंग कर रहे थे। चौथी गेंद की बात करें तो कोई रन नहीं और अगर यही पांचवी गेंद की बात करें तो तीन रन ले लिया है। और अगर छठी गेंद की बात करें तो कोई रन नहीं। तो टोटल पिछले ओवर की बात करें तो सिर्फ़ तीन रन आए हैं मतलब पहले ओवर में आठ रन आए थे। और यहाँ पे तीसरा ओवर चालू हो चुका है। तीसरा ओवर करने आए हैं Ireland की तरफ़ से एमसी कैथी। उनका पहला ही ओवर है और फिलहाल यहाँ पे स्ट्राइक पे खड़े हुए हैं। छः गेंदों का सामना करा है, आप पचास का स्ट्राइक रेट चल रहा है। और Cricket G पे, Cricket G को सब्सक्राइब कर दो यार, हमारे लगे हुए हैं, हमारी थोड़ी मदद करो बस। बाकी हम आपको बत, मैं बताऊंगा कि क्या हुआ था बाकी चीज़ें, लेकिन अभी मैच पे ध्यान देते हैं हम।
New Zealand अगर सौ, नहीं सौ नहीं, दो सौ नहीं, एक सौ अस्सी, दो सौ मारेगी तो बढ़िया रहेगा। Ireland भाई अच्छी टीम है, मैं ये नहीं कह रहा Ireland बच्ची है ये है वो, लेकिन Ireland के लिए तो ये सिर्फ ऐसी मुकाबला है, मतलब काम चा, काम चलाओ, क्योंकि Ireland तो नीचे है ना ग्रुप वन में, स्टेज में। लेकिन हाँ, अगर हाँ New Zealand यहाँ पे जीते तो उनका रन रेट जो है, नेट रन रेट वो बढ़ जाएगा और अच्छी बात है, और पॉइंट्स भी मिलेंगे। पाँच पाँच पॉइंट्स मिल चुके हैं अभी और मिलेंगे, बाकी देखते हैं क्या होता है। और यहाँ पे स्ट्राइक पर है कॉनवे, एमसी खैरती की बॉल खेलते हुए दूसरी गेंद, और यहाँ पे एक रन ले लिया था फिनलान ने, दूसरा रन। एमसी कहरती बल्लेबाजी भी करते हैं, बल्लेबाजी भी करना जानते हैं, लेकिन ऑलराउंडर है, ऐसा ऑलराउंडर। और यहाँ पे तीसरी गेंद डालते हुए एमसी कहरती डेवन कॉनवे को, यहाँ पे कोई रन नहीं लिया, कोई रन नहीं लिया। और ये बैक ऑफ लैंड डिलीवरी थी, बहुत ही अच्छी डिलीवरी थी। और यहाँ पे असंभव रहे शॉट मारने में Devon Conway. Devon Conway left arm, sorry left arm नहीं, सॉरी लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाजी बल्लेबाजी करते हैं। उनका प्रदर्शन ठीक ठाक, इनका भी प्रदर्शन ठीक ठाक ही रहा है, ज़्यादा अच्छा नहीं रहा, ज़्यादा हम अच्छा भी नहीं कह सकते, ज़्यादा बेकार भी नहीं कह सकते, लेकिन और यहाँ पे चौथी गेंद पे भी कोई रन नहीं, दबाव बनते हुए बैट्समैन पे, क्योंकि दो गेंदें डॉट कर चुके हैं, दो गेंदें, दबाव तो बनेगा ही, बल्ला लग ही नहीं रहा है बॉल पे, रन नहीं आ रहे, क्योंकि पावर प्ले चल रहा है और अच्छे रन चाहिए पावर प्ले में। यहाँ पे चौथी गेंद पे चुकी है, चौथी गेंद पे भी, चौथी गेंद सॉरी, चौथी गेंद की बात करो सॉरी, यहाँ पे कट मारते हुए, कट का प्रयास करते हुए कॉनवे एम खैरती की बॉल पे, क्योंकि छोटा गेंद डाला था, कट मारने की कोशिश करते लेकिन असंभव रहा उनका ये प्रयास। और यहाँ पे अगली गेंद पे सिंगल ले लिया है डेवन कॉनवे ने एमसी खैरती की बॉलिंग पे, सिंगल ले लिया और फिलहाल स्ट्राइक पर आ गए हैं। लेग बाय का सिंगल, लेग बाय का सिंगल ले लिया इन्होंने, मतलब ये बॉल भी नहीं लगी बैट से, ये पैड से लगी है, इसका भी सिंगल ले लिया, मतलब बल्ला कनेक्शन हो ही नहीं रहा है। कॉनवे का अगर हम बात करें t20 करियर तो बहुत बढ़िया है, लेकिन जिस हिसाब से खेल रहे हैं World Cup में, इतनी बड़ी लीग में, World Cup New Zealand क्यों आई है पता ग्रुप स्टेज में वन में, क्योंकि इनकी बॉलिंग बहुत तगड़ी है। बॉलिंग ट्रेंट बोल्ट, साउदी और फर्गुसन, सोडी, सेंटनर, इनकी बॉलिंग तगड़ी है। अब देखो सिर्फ दो बल्लेबाज चले हैं और यहाँ पे बेहतरीन चौका मार दिया है, बहुत करारा चाटा मार दिया है, फील्डर के पास कोई रास्ता नहीं था कि इस चौके को रोक दें। इसी के साथ इस ओवर में इस ओवर में New Zealand के सोलह रन हो चुके हैं तीन ओवर के बाद। अगर हम इस ओवर की बात करें तो इस ओवर में एक चौका ही आया, मतलब इस ओवर में सिर्फ सात रन आए, सिर्फ सात रन, सात रन सॉरी चार रन आए हैं। हाँ, जैसे कि मैं बात कर रहा था कि New Zealand में बैटिंग करने वाला मुझे कोई दिखा नहीं कि हाँ ये फिन एलन करेगा, डेवन कॉनवे करेगा, लेकिन विलियमसन तक भी नहीं चला क्योंकि विलियमसन को टेनिस बॉल इंजरी हो गई थी, तो इस हिसाब से उसका स्ट्राइक रेट भी बहुत गिर गया, सौ सौ के नीचे का स्ट्राइक रेट गिर चुका है। लेकिन ग्लैन फिलिप्स चला है इस मतलब World Cup में दो मैचों में इतना तगड़ा परफॉर्मेंस, एक सौ छः, चौंसठ रन। तो बल्लेबाजी की बात करें तो बल्लेबाजी इतनी खास दिखी नहीं New Zealand की जिस हिसाब से होनी चाहिए थी New Zealand, क्योंकि New Zealand इतनी टॉप की टीम है, इतने सारे मतलब World Cup तो जीत, मतलब टेस्ट चैंपियन तो जीते, लेकिन हम बात करें t20 की बॉलिंग की वजह से आए हैं फर्स्ट बॉलिंग की वजह से, क्योंकि बॉलिंग बहुत अच्छी करी है, क्योंकि बॉलिंग ही एक मात्र रास्ता होता है कि हाँ अगर मान लो हमने एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे रन भी बनाया तो हमें पता है कि हम अगर हमारे पास अच्छे बॉलर होंगे तो हम ये डिफेंड कर सकते हैं। और यहाँ पे आ, अगला ओवर करने आए हैं स्पिनर, देखते हैं कौन आया अगला ओवर करने। डेलानी, डेलानी का ये पहला ओवर है और ये स्पिन बॉल करते हैं। यहाँ पे डेवन कॉनवे स्ट्राइक पर है और डेलानी की गेंद खेलते हुए। तुम्हारे को लग रहा होगा कि मेरा थोड़ा लैब बैठ गया, लेकिन हाँ भाई अब क्या करते, कुछ दिक्कतें हो गई थी अब तो। अब यहाँ पे पहली गेंद पे सिंगल ले लिया कॉनवे ने डेलानी की बॉल पे, फिन स्ट्राइक पर है। अगर हम फिन की स्ट्राइक रेट की बात करें इस World Cup में तो 170 180 के पास रहा, लेकिन रन नहीं आए हैं। और अगर हम डेवन कॉनवे की बात करें, डेवन कॉनवे भी का भी स्ट्राइक रेट 180 190 के पास रहा, बट रन जो होने चाहिए एक बैट्समैन के, एक ओपनर के, क्योंकि विश्व तुम इतनी बड़ी टीम खेल रहे हो इन New Zealand और मतलब सॉरी तुम इतनी बड़ी टीम है तो तुम्हें होता है ना कुछ हाँ करना चाहिए, लेकिन बल्लेबाजी चली नहीं, ओपनर कोई चला ही नहीं ना, मिडल ऑर्डर में सिर्फ ग्लैन फिलिप्स भी और ये मतलब विलियमसन एक मैच में चला, चालीस बॉल पे चालीस रन मार दिए पिछले मैच में। और यहाँ पे पहली गेंद हो चुकी है, पहली गेंद का सामना करते हुए, और यहाँ पे करारा चौका मार दिया है, बहुत ही करारा चौका मार दिया है डलानी की गेंद पे। ऑफ साइड की ऑफ साइड की गेंद थी और बहुत ही तगड़ा कवर ड्राइव मार दिया, बहुत ही अच्छा कलाइयों का यूज करके फिन ने चौका मार दिया और इसके साथ वो दस रन पे पहुंच चुके हैं। New Zealand का स्कोर इक्कीस हो चुका है, चौथा ओवर चल रहा है और दो ही गेंदें हुई हैं। पावर प्ले अगर बताओ पावर प्ले में कितने रन बन सकते हैं New Zealand के छः ओवर में? कमेंट करो, लाइव चैट पे कमेंट करो कितने बन सकते हैं छः ओवर में, पचास या साठ या सत्तर। अगर वो तेज खेलेंगे तो उन पर डिपेंड करता है कैसे, लेकिन क्योंकि ये आसान मुकाबला है New Zealand की, क्योंकि New Zealand के इतने बड़ी बड़ी टीमें खेली हैं तो Ireland तो बच्ची है, बट लेकिन New Zealand.
वाह। और यहाँ पे चौथी गेंद पे एक और करारा चौका मार दिया है। फिर अनाल ने मेरी बात शायद से शायद बुरा मान गया, फिर कुछ हो गया, लेकिन दो दो गेंदे मतलब सॉरी चार गेंद हो चुकी है और दो चौके आ चुके हैं डलाने की बॉल पे। आए, अबे भाई क्या कर रहा है <laughs> अबे एक और चौका मार दिया। बुरा मान गया मेरी बात। सही है, अच्छी बात भी कि New Zealand अगर अच्छे रन बनाती है पावर प्ले में तो उनको और आगे मदद मिलेगी स्कोर खड़ा करने में। मेरी बात इसने पकड़ लिया है, पर बुरा मान गया, कह रहा मैं चला नहीं हूँ साले, अब तेरे को बताता हूँ, चल के दिखाता हूँ मैं। लेकिन यहाँ पे इन्होंने बहुत तीन चौके मार चुके हैं, बहुत तगड़ा खेल रहे हैं, तीन चौके इस ओवर में, तीन चौके। ओहो ओहो, फिलहाल आ गया है अपनी लाइन पे। लेकिन और इसी के साथ यहाँ पे ओवर समा चुका है, कोई रन नहीं दिया है चार ओवर के बाद, ट्वेंटी नाइन रन हो चुके हैं New Zealand के। रन रेट की बात करें तो सात का रन रेट चल रहा है New Zealand का, चार ही ओवर हो चुके हैं। यहाँ पे फिल अनान, फिन अलान, हाँ फिल अलान, कैसे कैसे नाम, फिल अलान अट्ठारह पे खेल रहे, तेरह गेंदों का सामना करते हुए वन थर्टी एट का स्ट्राइक रेट हो चुका है इनका। और यही डेवन कॉनवे की बात करें तो डेवन कॉनवे सिर्फ छः रन मार चुके, ग्यारह गेंदों का सामना करते हैं। मतलब डेवन कॉनवे थोड़ा टुपुक टुपुक करके खेल रहे हैं, मतलब थोड़ा टिकना चाहते हैं मैच में, क्योंकि रन मारे नहीं है, रन मारने का मन कर रहा है लेकिन रन मारे नहीं है वैसे। लेकिन अब ये थोड़ा राम राम से खेलेंगे। फिलहाल थोड़ा तेज खेल रहे हैं मेरे हिसाब से, बहुत ही तेज खेल रहे हैं जिस हिसाब से स्ट्राइक रेट है वन थर्टी एट का और डेवन कॉनवे का फिफ्टी फोर का। ये स्ट्राइक रेट बढ़ता जाएगा जैसे जैसे रन बढ़ेंगे, जैसे जैसे और बढ़ेंगे, तो ये स्ट्राइक रेट भी, इसमें स्ट्राइक रेट में भी ग्रो होगी। देखते हैं अब क्या होता है। और पिछला मैच New Zealand हार चुकी है, जैसे कि आपको अगर आपने देखा होगा तो पिछला मैच New Zealand हार चुकी है England के जो साथ था। England ने क्या बल्लेबाजी करी है भाई साहब, ओए होए होए होए, बटलर, हेल्स। और उस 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 दिन क्या हुआ, उस दिन बॉलिंग बॉलर भी नहीं चले ना बल्लेबाज चले। अगर बॉलर और बल्लेबाज चल जाते तो England हार जाती और इनके पॉइंट्स और बढ़ जाते, सेमीफाइनल में पहुंच जाते एक तरह से, क्योंकि पाँच के बाद दो अंक और मिलते, सात तो होने ही थे। रन रेट भी बढ़ता, नेट रन रेट भी बढ़ता है इनका। और यहाँ पे आज दूसरा मुकाबला भी है Afghanistan और Australia का, तो हाँ वो भी दे आप, आज वह एक सौ एक बज के तीस मिनट पे आएगा वो मैच भी।
और यहाँ पे पांचवा पांचवा ओवर स्टार्ट हो गया, दूसरी गेंद हो चुकी है। बॉलिंग करने आए हैं Little, Joshua Little Joshua Little Little. और यहाँ पे दो गेंदों पे कोई रन नहीं दिया है जोशुआ लिटल ने। बड़ी हार्ड लैंड डाल रहे हैं, लेंथ बॉल कर रहे हैं, जिससे कि क्योंकि कॉनवे का अगर हम, कॉनवे ने दो गेंदें डॉट करी हैं, मतलब अगर हम पिछले गेंदों की बात करें दूसरे तीसरे ओवर में, तो उन्होंने मतलब प्रयास ही नहीं करा कि चौका या छक्का मारने की। सिंगल खेल रहे हैं मैं मानता हूँ, क्योंकि सिंगल इसलिए खेल रहे हैं क्योंकि उन्हें बनाना है अपना, मतलब थोड़ा मतलब टिक के खेलना है t20 फॉर्मेट में भी देख लो, क्योंकि उन्होंने रन ही नहीं मारे, एक मैच में मार दे बस नब्बे रन, जैसे मैंने आपको बताया। यहाँ पे बहुत ही तेज गेंद, 137 किलोमीटर प्रति आवर की गेंद, आउटसाइड द लेग स्टंप के पास गेंद करी गई डेवन कॉनवे को, और यहाँ पे बड़ी चतुराई तरीके से उन्होंने रन ले लिया है। फिलहाल आ चुके हैं स्ट्राइक पर, लिटल जोशुआ लिटल बॉलिंग कर रहे हैं, मीडियम पेसर मान सकते हो उन्हें आप। <coughs> अभी तक मैंने जितने भी गेंदबाजी को देखा है Ireland के, तो मतलब मिडिल स्टंप ऑफ स्टंप पे ही रख रहे हैं गेंद, ताकि रन पावर प्ले में थोड़े कम आए। अगर पावर प्ले में ज़्यादा रन आ जाते तो मदद मिल जाती है ना मतलब New Zealand को, फिर वो आगे और अच्छे रन बना पाएंगे। मान लो अगर साठ रन बनते हैं पावर प्ले में, तो साठ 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 साठ, हाँ तो दो सौ, हाँ इतने तो बन सकते हैं। लेकिन अगर हाँ अगर हमको हाँ चलो ठीक है। और यहाँ पे लेग बाय का सिंगल दे चुके हैं, मतलब खेला नहीं जा रहा, मतलब एक तरह से डेवन कॉनवे से बॉल टिकी नहीं हो रही है, होता है मतलब कोई लय नहीं पकड़ पा रहे ना, क्योंकि क्योंकि लय चला ही नहीं है, बल्लेबाजी हुई नहीं है इस World Cup में, तो लय कहाँ बनेगा। <coughs> और यहाँ पे चौथी गेंद पे फिलहाल ने लिटल की बॉल खेली, बैक ऑफ लाइन डिलीवरी थी आउटसाइड द ऑफ स्टंप, क्योंकि ऑफ स्टंप के पास ही रखे ताकि, क्योंकि दायरा थर्टी आठ थर्टी आठ का दायरा है, उससे बाहर जाने ही नहीं दे रहे बॉल को, क्योंकि फिलहाल ने पिछले ओवर में तीन चौके मारे हैं, गैप निकाला है, मैं मानता हूँ। लेकिन अगर डेवन कॉनवे की बात करें, वो प्रयास ही नहीं कर रहे हैं कि कुछ शॉट मारे अपने बैट से। यहाँ पे दो बॉलों पे लेग बाय का सिंगल, मतलब नहीं हो रहा उनसे, उनसे बॉल ही नहीं खेली जा रही है। दो लेग बाय, हाँ मतलब दो लेग बाय, क्या पागल बंदे भाई, खेल ही नहीं जा रही है उनसे बॉल, शॉर्ट वॉट मारे यार। और यहाँ पे पांचवा ओवर चल रहा, पांचवा ओवर की ये लास्ट गेंद है और New Zealand के बत्तीस रन हो चुके हैं। फिलहाल अठारह अठारह रन मार चुके हैं, चौदह। और यहाँ पे फिलहाल ने मेरी फिर से बात सुन ली है और यहाँ पे एक और कर्राकेदार शॉट मार दिया है ऑफ साइड की तरफ, एक्स्ट्रा कवर फील्ड पोजीशन की तरफ, क्योंकि पावर प्ले चल रहा है।
स्क्वायर पे खड़ा है बंदा और थर्ड मैन सॉरी स्क्वायर पे खड़ा है और फाइन लेग पे खड़ा है। बाकी सब अंदर है दायरे के, क्योंकि पावर प्ले चल रहा है। और इसी के साथ New Zealand के पाँच ओवर के बाद छत्तीस रन हो चुके हैं। पिछले ओवर की बात करें तो पिछले ओवर में सात रन आए हैं, मात्र सात रन आए जिसमें से दो एल लेग बाय के रन और एक चौका। अब मुझे लैब पकड़नी पड़ेगी क्योंकि मैं भी थोड़ा मतलब मैं भी थोड़ा परेशान था, बट कोई बात नहीं, जैसे अच्छा है। दोष ओ, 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 Afghanistan Australia, आज ये भी Australia तीसरे नंबर पे है। ग्रुप स्टेज की अगर हम बात करें तो Australia तीसरे नंबर पे है, माइनस में चल रहा है उनका net run rate zero point three zero four. और लेकिन और बाई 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 रुकिए रुकिए रुकिए, यहाँ पे डेवन कॉनवे अपना आप जादू दिखाते हुए एक और करारा चौका मार दिया स्क्वायर लेग की तरफ, बहुत ही तगड़ा कट मारा है, बॉल रुकती हुई नहीं, बहुत बॉल की तेज जाती हुई, बैक ऑफ लेंथ डिलीवरी डाल रहे हैं सारी, रूम दे रहे हैं बंदे को और मार रहा है वो। लेकिन अगर डेवन कॉनवे, हाँ ये ये यो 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 चालीस रन हो चुके हैं New Zealand के इसी के साथ। दूसरी गेंद का सामना करते हुए एडार करने आया बॉलिंग Ireland की तरफ से, कॉनवे की, कॉनवे ओके, कॉनवे ने यहाँ पे, कॉनवे ने सॉरी कॉनवे ने यहाँ पे सिंगल ले लिया है और फिर स्ट्राइक पर आ चुके हैं। अब तुम बोलोगे एनर्जी नहीं है मेरे पास, भाई चीज़ें हैं, अब क्या कर सकते हैं, बट हम चाहेंगे हम कि हम आपको live commentary सुनाएं Cricket G पे, तो इसलिए सब्सक्राइब कर दीजिए। और आज का टारगेट है फाइव फाइव हंड्रेड नहीं five hundred likes, five hundred likes तो बनते हैं यार, इतने दिनों बाद आए भाई। बाकी मैं जब मैच इनिंग ख़त्म हो जाएगी तो मैं तब बात करूँगा तुम सबसे, आऊँगा मैं, क्योंकि तुम तुमसे बात नहीं करी, मज़ा नहीं आ रहा ज़िंदगी में। तो अब यहाँ पे दूसरी और यहाँ पे दूसरी गेंद वाइड बॉल हो चुकी है, New Zealand के 42 रन हो चुके हैं, पावर प्ले का आखिरी ओवर है और यहाँ पे दूसरी गेंद वाइड। अब बॉलिंग करने आए हैं एम एडार ही, एम एडार का ये दूसरा ओवर है, छः दशमलव सत्तर की इकोनॉमी चल रही है एम एडार की। फिल अनान, फिल अनान <laughs> फिल अलान, अरे भैया, अरे भैया फिल अलान भाई रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं, शायद से उन्होंने मेरी बात सुन ली या फिर बुरा मान गए हैं, लेकिन अरे अंपायर ने चेक करा, अंपायर ने चेक करा और ये छक्का, बहुत ही तगड़ा छक्का। अब मैं सच बताऊं मेरे में एनर्जी नहीं है, मैंने बहुत तगड़ा बोलता छक्का, लेकिन हाँ ये छक्का है <laughs> ये छक्का नहीं है, मतलब छक्का मारा है इसने।
New Zealand New Zealand ने 48 रन मार चुके हैं पावर प्ले में। लगता है यहाँ पे एक और चौका आएगा फिनलैंड के बल्ले से, क्योंकि फिनलैंड तगड़ा खेल रहे हैं। बात का, बात सुन ली उन्होंने भी, बहुत अच्छे बेटा, सुनना ऐसी मेरी बात सुना करो। <laughs> तो यहाँ पे फिलहाल के अट्ठाईस रन हो चुके सोलह गेंद और, और, और मैंने कहा था ना चौका आएगा। देखा कहा था ना चौका आएगा। आ गया भाई चौका लो मेरा ही बेटा है ये। <laughs> नहीं नहीं मेरा बेटा नहीं है फ़िलहाल। बत्तीस रन हो चुके हैं यहाँ पे फिल अनान के अनान सॉरी अनान पता नहीं क्या है। सत्रह गेंदों का सामना कर जो स्ट्राइक रेट देखा मैंने कहा था ना स्ट्राइक रेट जैसे जैसे खेलेगा ये बंदा स्ट्राइक रेट बढ़ता रहेगा। ए वन वन एटी एट का स्ट्राइक रेट हो चुका है इस बंदे का। डेवन कॉनवे का भी बढ़ रहा है पहले पचास था अब सत्तर पे आया। इसका एक सौ पैंतीस पे था एक सौ वन वन एटी एट पे आया। लगता है यहाँ पे एक और चौका आएगा क्योंकि New Zealand को इस ओवर में साठ रन तो कंप्लीट करने हैं क्योंकि वो बड़ा लक्ष्य की सोच रहे हैं। Ireland को ऐसे वो बच्चा नहीं समझ रहे, वो भी सोच रहे कि हाँ Ireland अच्छी टीम है यार। ऐसा नहीं है कि Ireland फुद्दू शुद्धू है। नहीं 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 नहीं, फील्डिंग भाई एक नंबर, बैटिंग एक नंबर, लेकिन बैटिंग एक नंबर नहीं, सॉरी सब। अरे भाई <laughs> मेरी काली नज़र लगी फिलहाल पे, काली नज़र लगते ही फिलहाल यहाँ से चलते बने पवेलियन की तरफ़। बहुत अच्छा खेल रहे थे, जल्दबाजी कर रहे थे। अब बहुत जल्दबाजी भी कर, इतनी तो ना अब पहली गेंद पे चौका आ चुका है, फिर चौथी गेंद पे छक्का आ चुका है, और फिर पांचवी गेंद पे चौका आ चुका है। तो तुम भी यार, तुम इतने जल्दबाजी कर रहे हो और विकेट दे के जाओगे ना फिर। एडार की ये पहली विकेट है, दूसरे उनका दूसरा ही ओवर था ये। बताओ यार, ये छठे ओवर की आखिरी गेंद है। अब अगले वाले बल्लेबाजी करने आएँगे हमारे middle order batsman Kane Williamson. जहाँ तक मुझे लग, नहीं केन विलियमसन नहीं आ रहा, केन विलियमसन नहीं आएगा जहाँ तक लग रहा है मुझे। शायद यहाँ पे अंपायर चेक कर रहा है भाई। केन विलियमसन इंजरी के बाद से मतलब ठहम सा गया उसको, जैसे कि टेनिस बॉल इंजरी हुई थी तो इंजेक्शन लगा के खेलते थे क्योंकि उसका रिस्ट ही नहीं चल रहा है, वो शॉट कैसे मारेगा, तो इसलिए उसका स्ट्राइक रेट भी खत्म होते जा रहा है। पिछले मैच की बात करें तो केन विलियमसन ने सिर्फ 40 गेंदों का सामना करते 40 रन मारे, मतलब 100 का स्ट्राइक रेट, मतलब जो बंदे का 200-200 का स्ट्राइक रेट होता था, जो बंदा 10 गेंदें ले रहा है सिर्फ एक एक रन मारने के लिए, तो मतलब समझ सकते हो ना मतलब उसकी हालत कितनी ख़राब है। इसलिए केन विलियमसन भी मतलब क्रिटिसाइज भी करा गया है कि हाँ उसका स्ट्राइक रेट गिर चुका है, बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, क्योंकि इंजरी मैटर करती है। यहाँ पे अगली गेंद डालते हैं और यहाँ पे अगले बल्लेबाजी करने आए, जैसी मैंने कहा था क्रीज पे बल्लेबाजी करने आए हैं केन विलियमसन।
देखते हैं आज इनका कैसा स्ट्राइक रेट है, कैसी बल्लेबाजी रहेगी। अगर हम तीन मैचों की बात करें केन विलियमसन की, केन विलियमसन खास तीन मैचों में सिर्फ़ सत्तर रन मारे और सौ का स्ट्राइक रेट, सिर्फ़ सत्तर रन। मतलब जान सकते हैं केन विलियमसन किस हालात से गुजर रहे हैं अपनी बैटिंग, क्योंकि इंजरी के बाद ऐसा ही होता है, लय पकड़ने बहुत टाइम लगता है। आप देखते हैं यहाँ पे क्या क्या आज भी ये बहुत टाइम लेंगे क्रीज पे अपना रन मारने के लिए, या फिर वो पिछले मैचों की तरह ही अपन आराम आराम से खेलेंगे या फिर चलते बनेंगे पवेलियन की तरफ़। डेवन कॉनवे क्योंकि पिछले ओवर पिछले ओवर में एक विकेट विकेट गिर चुकी है फिन एलन की। फिन एलन बहुत अच्छा खेल रहे थे, जल्दबाजी नहीं करते तो आउट नहीं होते, जल्दबाजी करी इन्होंने, अच्छे भले रन भरे थे पावर प्ले में, बावन रन हो चुके हैं, तो अगले ओवर में मार सकते थे यार। पहली गेंद पे छक्का मार दिया, फिर चौथी पे मार दिया, फिर उसके बाद तुम आउट हो रहे ऐसे। देखा मैंने कहा था ना New Zealand की बल्लेबाजी ठीक नहीं है, New Zealand के बॉलर अच्छे हैं, बल्लेबाजी खराब हो चुकी है। फिर एक बल्लेबाज चला ग्लैन फिलिप्स, बस दो मैचों में तो चला, और डेवन कॉनवे एक मैचों में। बाकी फिन एलन और विलियमसन की बात करें तो नहीं चले भाई, बिल्कुल भी नहीं चले। यहाँ पे पहली गेंद का सामना करते हुए और कोई रन नहीं, नहीं पहली गेंद का सामना करते हुए किलमसन, मतलब उनकी तो दूसरी गेंद है, लेकिन डेवन कॉनवे ने स्ट्राइक दे स्ट्राइक दे दी दूसरी गेंद पे विलियमसन को। और यहाँ पे गेंदबाजी करना है हैंड हैंड। तो यार कैसे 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 बॉलर हैं। दूसरी गेंद पे भी कोई रन नहीं दिया। अब तुम सोच रहे हो कि एनर्जी एनर्जी भाई, यहाँ हमारे लगे हुए एनर्जी की बात कर रहे हो तुम यार। मैं साला दवाई खा के तो, आज कमेंट्री कर रहा हूँ क्योंकि एनर्जी नहीं है ना, बट कोई बात नहीं, हम करेंगे तुम्हारे लिए सिर्फ, ये सब सिर्फ सब तुम्हारे लिए भाई, तुम सबके लिए। अपने करण भाई इतना मेहनत करते हैं, सलाम है उनको, लव यू भाई करण भाई, अगर सुन रहे हो मुझे तो। अरे यार लाइव चैट पे करो, करण भाई ओपी कर दो, क्योंकि बहुत मेहनत करता है भाई बंदा। जो कांड हुआ है ना उसके बाद भी बंदे ने हार नहीं मानी, अच्छा बंदा है भाई वो बहुत। Cricket G को सब्सक्राइब करो ऐसी बात पे यार, तुम ही तुम ही हमारी मदद कर सकते हो, कोई मदद नहीं कर सकता। यहाँ पे तीसरी गेंद हो चुकी है सातवें सातवें सॉरी <laughs> सातवें ओवर की। विलियमसन ने रन देखा, मैंने कहा ना विलियमसन आराम आराम से खेलेगा, जल्दबाजी नहीं करेगा, विलियमसन बहुत धीरे धीरे खेलेगा। t20 जैसे पहले खेलता था वो, क्योंकि पैर नहीं चलाता ना, मेन मुद्दा है पैर नहीं चलाता, मतलब थोड़ा खड़े खड़े खेलता है वो।
डेवन कॉनवे भी आराम आराम से ही खेल रहा है। अगर फिलिपी आएगा हाँ उसमें उसकी बल्ले, उसकी बल्लेबाजी देखने में जाएगा, क्योंकि वो छक्के चौके मारता है बहुत तगड़े तगड़े। ऑफ़ साइड भी उसका बहुत अच्छा है। अगर हम हर उसका पूरा अच्छा ही है मतलब और ये डेवन कॉनवे मतलब इतना दिखाया नहीं इसने अपनी बल्लेबाजी। सिंगल सिंगल से बन रहे हैं रन। डेवन कॉनवे के चौदह रन हो चुके हैं, तेरह, बीस गेंदों का सामना कर चुके हैं, सत्तर का स्ट्राइक रेट है। और बॉलिंग करने आए हैं हैंड। लास्ट गेंद है उनकी, पहला ओवर ही था, उनकी लास्ट गेंद है, तीन रन दिए सर उन्होंने। आठ का रन रेट चल रहा है, अगर आठ का रन रेट चल रहा है तो आठ का रन रेट ऐसे ही चलता रहा तो 160 तक पहुंचेगी New Zealand आराम से। अगर नौ का पहुँचते, दस का पहुँचे तो एक सौ नब्बे आराम से, एक सौ नब्बे, वन एटी सिक्स आराम से पहुँचेंगी New Zealand. और New Zealand को पॉइंट्स मिलेंगे, बहुत अच्छी बात है। अगर हार गई, एक मेरे ख्याल से हार गई तो थोड़ा मतलब यार थोड़ा पॉइंट्स में थोड़ा होगा, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होगी। और ठीक है, यहाँ पे सात ओवर समाप्त हो चुके हैं यार, फिफ्टी सिक्स रन हो चुके हैं एक विकेट के नुकसान पे New Zealand के, जो कि पहला विकेट गिरा था फिन अलान का। फिन अलान के बाद आए थे केन विलियमसन, जो कि चार गेंदों का सामना कर चुके हैं और सिर्फ दो रन ही मारे हैं। डेवन कॉनवे ओपनर बल्लेबाज है, जिन्होंने बीस गेंदों का सामना करा है और चौदह रन ही मारे हैं सिर्फ। और अगर मैं क्राइटेरिया बताऊं कि कि क्या कैसे मतलब New Zealand जा सकती है, मतलब क्योंकि जो ग्रुप स्टेज वन है New Zealand टॉप पर है, England सेकंड पर है और जो कि है Australia तीसरे नंबर है, और तीनों के सेम अंक है पाँच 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 पाँच, लेकिन जो पॉइंट्स है नेट रन रेट वो मैटर करता है। अगर मैं New Zealand की अगर पॉइंट्स की बात करूँ तो प्लस में चल रहा है two point thirty three net run rate चल रही है। और अगर मैं England की बात करूँ, England के चल रहे हैं zero point four five four seven, मतलब हाँ, और मतलब और अगर Australia की बात करूँ तो माइनस में चल रहा है। तो जो आने वाले जो भी मुकाबले हैं ना, England बनाम Sri Lanka और Australia वर्सेस Afghanistan, अगर Australia अगर आज हरा देती है Afghanistan को तो उनके पॉइंट्स बनेंगे, इतने पॉइंट्स बनेंगे कि England को मुश्किल हो सकती है, वो इतने पॉइंट नहीं, मतलब अगर मान लो England अगर जिता भी अगर मतलब जीत भी जाती है, England का जो मैच है Sri Lanka के साथ, बहुत तगड़ी टीम है Sri Lanka, ऐसी ऐसी टीम नहीं है Sri Lanka. अगर Sri Lanka हार जाती है और England जीत जाती है, समझ रहे हो ना मेरी बात, तो इतने पॉइंट नहीं बना पाएंगे England, ठीक है। और अगर अब Australia अगर आज जीतती है मैच Afghanistan के साथ, तो यार वो England को परास्त कर सकती है मेरे हिसाब से, क्योंकि पॉइंट्स बढ़ जाएंगे ना, प्लस में हो जाएंगे, समझ रहे हो मेरी बात।
तो बहुत दो बहुत बड़े मुकाबले England बनाम Sri Lanka और Australia बनाम Afghanistan, जो कि आज दोपहर को है Cricket G पर लाइव। यहाँ पे तीन गेंद हो चुकी है, आठ गेंदों का सामना, सॉरी आठ गेंदों का, सॉरी नहीं, यहाँ पे तीन गेंद हो चुकी है, डलानी बॉलिंग करने आई हैं। देखा केन विलियमसन बहुत धीरे धीरे खेल रहा है, जैसे कि उसकी देखो स्ट्राइक रेट 42 का है, सिर्फ सात गेंद, मैं कह रहा हूँ दस गेंदों पे इसके सिर्फ चार रन ही होंगे। जिस जब अगर हम इसकी पहले की बात करें तो ये बहुत तेज खेलता था, एक सौ साठ, एक सौ साठ, एक सौ इतने इतने का स्ट्राइक रेट होता था, लेकिन अभी सौ से नीचे, उससे ऊपर बढ़ ही नहीं रहा है। जो मैंने आपको कारण बताया, इसका इंजरी का कारण था बस। केन विलियमसन धीरे धीरे ही खेलेगा, ज़्यादा तेज नहीं खेलेगा। t20 हमें ऐसे अभी नॉर्मली मिलेगा इसको देखने को। ठीक है, फिर सिंगल ले लिया इनने। बहुत आराम आराम से खेल रहा है ये, बहुत आराम का मामला चल रहा है इधर। हमारी भी हालत ख़राब है, लगा रखे हमने भी अपने। डेवन कॉनवे स्ट्राइक पर आ चुके हैं, पंद्रह रन मारे हैं, इक्कीस गेंदों का सामना करा है, सेवेंटी वन का स्ट्राइक रेट हो चुका है इनका। डलानी की ये अगली गेंद, जो पांचवी गेंद की अगर हम बात करें तो गुगली गेंद डाली थी लेंथ बॉल केन को, सिंगल ले लिया मिड विकेट की तरफ। डेवन कॉनवे स्ट्राइक पर आ गए थे। और यहाँ पे इसी के साथ ओवर समाप्ति हो चुकी है। आठ ओवर के बाद New Zealand के 59 रन हो चुके हैं। हाथ जोड़ रहा हूँ भाई, कुछ मार लो भाई केन विलियमसन, <laughs> प्रसाद चढ़ाऊंगा। <laughs> तो यहाँ पे नहीं मार रहे, अरे रन नहीं मार रहे भाई, तुम क्या सोचते रहते हो। यहाँ पे रन नहीं मार रहे दोनों बल्लेबाज, टेस्ट मैच बना रखा है इसको। Ireland की तरफ से ऐसी बल्लेबाजी कर रहे हो यार। Ireland में मानता हूँ, लेकिन Ireland ऐसी बल्लेबाजी, बेशरम हो तुम। तुम्हें दिख रही होगी मेरे में एनर्जी नहीं है, बट मैं थोड़ा अपनी तरफ से ट्राई कर रहा हूँ, थोड़ा मुझे मोटिवेट करना, जिसने डिमोटिवेट करा उसको <laughs> गीली वाली चुमी नहीं मिलेगी। दिल्ली का लौंडा आज बेहाल हो चुका है क्योंकि पॉल्यूशन बहुत खतरनाक हो चुका है दिल्ली में। चल लगे हुए हैं हमारे, लेकिन England ओ ओ ओ अबे यार चौका मार दिया यार, चौका नहीं चाहिए था, छक्का चाहिए था भाई। छक्के के भी देखो यार, चौके चौके मार रहे हैं। चौका इसी के साथ बहुत तगड़ा चौका मार दिया केन विलियमसन ने। थोड़ा खुल रहे हैं, अपनी बैटिंग थोड़ी अच्छी कर रहे हैं। ऑफ साइड पे चौका मारा है बहुत तगड़ा।
थोड़ा चौथे स्टंप पे डाली थी गेंद और बहुत ही तगड़े तरीके से ड्राइव कर दिया, जैसे कि वो छो, छोटा पैर चलाते हैं केन विलियमसन, ज़्यादा लंबा पैर नहीं खींचते, छोटा पैर चलाते हैं और चौका मारते हैं। जैसे ही गैप में गया और फील्डर के पास कोई चांस नहीं था कि उसको रोकते दिखा दे कि यहाँ पे एम कैरती एम कैरती बॉलिंग लड़की लग रही है मुझे, बॉलर बॉल करना है एम कैरसी केन विलियमसन को, केन विलियमसन ने यहाँ पे स्ट्राइक रोटेट कर दिए, सिंगल लेते हुए डेवन कॉनवे स्ट्राइक पर आ चुके हैं। माफ़ करना अगर एनर्जी नहीं लग रही है तो, लेकिन मैं अपनी तरफ से बहुत ट्राई कर रहा हूँ कि मैं आपको मज़े दिला सकूँ। बाकी मेरी हालत वैसी नहीं है, बट कोई बात नहीं, चलो तुम्हारे लिए कुछ भी हो सकता है भाई, एनीथिंग फॉर यू। <laughs> पाकिस्तान <laughs> पाकिस्तान दिमाग में चल रही है मेरे, वो फंटूस बहुत बोल रहा था ना, सारा निकल गया। दिखे दिखेगा नहीं आज मुझे लग रहा है वो चैट पे भी आज। हाँ New Zealand के <laughs> New Zealand के 65 रन हो चुके हैं। ये सिर्फ नौ नौवा ओवर चल रहा है, सिर्फ तीन गेंदें हुई, सिर्फ तीन गेंदें। एमसी खैरती की पहली गेंद पे चौका आया, केन विलियमसन ने बहुत तगड़ा चौका मारा। दूसरी गेंद पे फिर केन विलियमसन ने एक तगड़े तरीके से सिंगल ले लिया। और अगर तीसरी गेंद की बात करें तो डेवन ओ डेवन कॉनवे को एक बहुत तगड़ा यॉर्कर मारा, ब्लैक होल मतलब कुछ मतलब ब्लैक होल मतलब block hole, sorry black hole नहीं, ब्लॉक होल मतलब ब्लॉक हो गया एकदम से, और लेकिन उन्होंने बड़े चतुराई तरीके से कवर की तरफ पे शॉट मार दिया और सिंगल ले लिया है। और यहाँ पे केन विलियमसन स्ट्राइक पर आ चुके हैं, उन्होंने भी सिंगल ले लिया है बहुत तगड़े तरीके से। जहर जहर कर रखा है पूरा, जहर पिला रखा है इन्होंने। <laughs> पाकिस्तान <laughs> ओए होए होए होए, पाकिस्तान का तो सुनते ही मेरे को हंसी आ रही है, क्या बोलूं उनके बारे में। बात करेंगे, इस पर भी बात करेंगे, अभी मैच पे ध्यान देते हैं। New Zealand बनाम Ireland का। Ireland Ireland नहीं बना पाएगी अगर 160 170 रन हो तो नहीं, क्योंकि वो चलता ही नहीं कोई, सब बल्लेबाजी कर जाते हैं, सब बल्लेबाजी, सिर्फ ट्रैक्टर बारबिलिनी ही चले हैं मेरे हिसाब से तो इस World Cup में। लेकिन Ireland, हाँ यार, जिस हिसाब से हम जानते थे Ireland को, और अब कैसी है और पहले कैसी थी, ये भी एक बहुत चेंज हुआ है Ireland की टीम में, फील्डिंग में, बॉलिंग में, बैटिंग में भी। भाई World Cup खेल रही है, कुछ बात होगी तभी तो World Cup खेल रही है, टूर्नामेंट्स खेल कर आई है, सबको हरा कर आई है तब जाके आई है भाई Ireland World Cup में। तो यहाँ पर नोवा ओवर की आखिरी गेंद है और New Zealand के 67 रन हो चुके हैं एक विकेट के नुकसान। अरे भैया यहाँ पे चौका जड़ दिया है केन विलियमसन, धीरे धीरे अपनी लय में आ रहे हैं और चौका जड़ दिया है इन्होंने। नहीं चौका जड़ा नहीं है सालों ने, रोक लिया है, अब रोक लिया। चौका लग रहा था कि चौका लग रहा था, लेकिन भैबड़ी ने चौका रोक दिया। केन विलियमसन खेलने नहीं दे रहे हैं केन विलियमसन।
यहाँ पे दो रन हुए हैं। रोक दिया उसने। यार चौका देखना था, बंदा खेल नहीं रहा है। तुम यार टेस्ट मैच बना रखा है यहाँ पे। सत्तर रन होने ही वाले थे। सिक्सटी नाइन हो चुकी, सिक्सटी नाइन रन हो चुकी है क्योंकि दो रन हो, क्योंकि रोक लिया भैवड़ी ने। भैवड़ी रोक क्यों लिया तूने? क्योंकि यहाँ पे बाउंड्री चेक हो रही है। अभी एक बार फिर चेक कर रहे हैं कि क्या ये सिंग सॉरी डबल होगा, क्या ये चौका होगा? नहीं नहीं। और यहाँ पे अंपायर ने थर्ड अंपायर से बातें बातें करते हुए टटा लगाते हुए पूछ लिया कि हाँ यहाँ पे दो रन हो गए भाई, ज़्यादा नशे में मत रहो। थर्ड अंपायर साहब तो यहाँ पे दो रन मिले उनको आखिरी गेंद पे। इसी के साथ यहाँ पे नौ ओवर की समाप्ति के बाद New Zealand के सिक्सटी नाइन रन हो चुके हैं। आज मैंने उपवास भी रखा है कि बताओ किसके लिए रखा होगा? तो कमेंट बताओ मैंने किसके लिए उपवास रखा है। तो यहाँ पे New Zealand के नौ ओवर के बाद सिक्सटी नाइन रन हो चुके हैं। मैं पढ़ूँगा, सब कुछ पढ़ूँगा, तो लिखते जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। केन विलियमसन बार देखा, ये ये साथ साथ चलता है ये, बारह गेंदों के साथ बारह रन, ये ऐसे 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 ही चलता रहेगा। Georgie Dockrell is not Kane Williamson को फॉर्म बहुत खराब चुका है यार। ऐसा बल्लेबाज नहीं था केन विलियमसन जैसे पहले मैं इसकी बैटिंग देखा करता था भाई, बिल्कुल भी नहीं, इसका हाथ नहीं चल रहा बिल्कुल भी ढंग से, बैटिंग में नहीं चल रहा हाथ। <laughs> तुम कहाँ सोच रहे हो हाथ नहीं चल रहा बैटिंग में भाई। यहाँ पे दो पहली गेंद पे कोई रन नहीं आया है, स्पिनर आए हैं डॉकरेल, डॉकरेल ने पहली गेंद डाली, डेवन कॉनवे को कोई रन नहीं दिया, आउटसाइड दी ऑफ स्टंपिंग को गेंद डाली, वहाँ पे डिफेंस कर दिया डेवन कॉनवे ने, लेकिन दूसरी गेंद पे ही एक वाइड गेंद दे दी डॉकरेल ने डेवन कॉनवे को। तो दूसरी गेंद की बात करें तो यहाँ पे सिंगल ले लिया बहुत तगड़े तरीके से डॉकरेल, सॉरी डॉकरेल की गेंद पे डेवन कॉनवे ने। अगर डॉकरेल की बात करें तो डॉकरेल की बात करें तो ऑफ साइड लेग स्टंप के पास ही रख रहा है गेंद ताकि रन ना आ सके, रन ना ही बना सके। लेकिन उन्होंने पावर प्ले में अच्छा खेला यार। पावर प्ले की बात करें तो पावर प्ले में कम से कम इनके साठ रन थे जब फिनलैंड बैटिंग कर रहा था और डेवन कॉनवे बैटिंग कर रहा था। तीसरी गेंद, एनर्जी एनर्जी के लिए माफ़ करना, फिर से कह रहा हूँ। तीसरी गेंद, तीसरी गेंद 88 किलोमीटर पर आवर की भाई। कौन खेल पाएगा कमेंट बताओ, कोई खेल पाएगा इतनी गेंद? कभी खेली तुमने जिंदगी में नब्बे से ऊपर की गेंद, सौ डेढ़ सौ? कमेंट करो। ड्रॉप द लैंड बिट।
अबे यार डेवन कॉनवे पका रहा है यार, सच में बहुत पका रहा है। पहले यहाँ मैं खुद से परेशान हूँ। ये डेवन कॉनवे और पका रहा है। भगा इसे भगा इसे इस जगह से। यहाँ पे दसवें ओवर, दस ओवर मतलब होने वाले दो गेंदे बची दस ओवर की। यहाँ पे सेवेंटी टू रन लिख चुके हैं New Zealand अपने स्कोर बोर्ड पे। सात का रन रेट चल रहा है। यहाँ पे डॉकरेल की पांचवी गेंद जो थी वो वाइड हो चुकी है। इतना लंबा वाइड भाई, इतना लंबा वाइड <laughs> इतना लंबा वाइड कोई देता है? तो यहाँ पे वाइड गेंद हो चुकी है, जो पांचवी गेंद वो डालने जा रहे थे। बॉल डालने जा रहे थे भाई। टन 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 टन। और यहाँ पे इसी के साथ अगली गेंद पे सिंगल ले लिया कॉनवे ने कॉनवे ने स्ट्राइक दे दी है केन विलियमसन को। तेरह गेंदों का, देखा तेरह तेरह चल रहा है इसका। ये मतलब ये सात सात चलेगा मतलब इसने पचास रन पे पचास रन मारने हैं, साठ पे सात मारने सौ गेंदों पे सौ मारने देखा सौ का स्ट्राइक रेट चल रहा है इसका भी, सौ का स्ट्राइक रेट। इससे ऊपर मेरे ख्याल से लग नहीं रहा जाएगा। <coughs> अगर टिका रहा तो भैया जाएगा। बाकी World Cup में इसका सौ सौ के आसपास ही रहा है, सौ से नीचे ही रहा है एकदम से। डेवन कॉनवे भैया, उन्नीस रनों का गेंदों का सामना, और सॉरी उन्नीस रन मार चुके हैं, अट्ठाईस गेंदों का सामना कर चुके हैं। तो इसके बाद दस ओवर की समाप्ति हो चुकी है। या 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 दस ओवर की समाप्ति हो चुकी है, New Zealand के सेवेंटी फाइव रन हो चुके हैं। Ireland ने New Zealand को 75 रन बना बनाने दिए हैं अभी तक और रन रेट की बात करें तो सात की रन रेट चल रही है। बहुत ही तगड़ा खेल रहे हैं। काहे का तगड़ा खेल रहे हैं? कद्दू का तगड़ा है मेरा। <laughs> केन विलियमसन चौदह रन मार चुके हैं यार। केन विलियमसन को ना, केन विलियमसन यार बहुत बढ़िया बंदा था। मैंने मतलब मिला विला था मैं। <laughs> नहीं मिला विला नहीं था, ऐसा कुछ नहीं है। पढ़ा है मैंने इसके बारे में कि हाँ यार बंदा तगड़ा खेलता है, अच्छा बल्लेबाज है, लेकिन चले नहीं यार। इस World Cup में ना मैंने चार चीज़ें नोटिस करी। चार चीज़ें ये नोटिस करी कि जो चार ये विश्व के सबसे बल, खतरनाक बल्लेबाज है ना, बाबर आजम नहीं चला, कोहली चला भाई, कोहली तो मेरी जान है, स्मिथ स्मिथ भी नहीं, स्मिथ भी नहीं, और और जो रूट को तो लिया ही नहीं इन्होंने World Cup में। और अगर केन विलियमसन की बात करें तो केन विलियमसन भी नहीं चला। मतलब बात करें तो किंग कौन है अपना? किंग है कोहली। कोहली भाई आई लव यू ब्रो. तो कोहली अपना किंग निकला भाई। देख रहे हो ना कोहली का वट देख रहे हो तुम? इसी के साथ यहाँ पे ड्रिंक्स ब्रेक हो चुका है, पानी पीने का, वो पानी पीने जा रहे हैं प्याऊ से। तो यहाँ पे अगर हम बात करें दस ओवर में, तो दस ओवर में क्या हुआ? दस ओवर में बात करें तो विकेट गिर चुका था इनका। रुको एक सेकंड रुको।
अगर हम अभी तक दस ओवर की बात करें तो फिनलैंड जो कि बहुत ही अच्छी प्रदर्शन कर रहे थे, इन्होंने बहुत अच्छे चौके, पाँच चौके मारे इन्होंने, पाँच चौके, एक छक्का। स्ट्राइक रेट 177 तक बढ़ने वाला था 200 के पार भी जाने वाला था, लेकिन जल्दबाजी कर दी और इसी के साथ वहाँ पे मार्क एडार ने बॉलिंग कर रहे थे और उन्होंने आउट कर दिया उसे। क्योंकि बहुत तगड़ा खेल रहे थे, मेरी उसकी मतलब मैं सुन रहा था, मेरी सुन रहा था, बहुत अच्छे से सुन रहा था, लेकिन हार गया आखिर मेरा बेटा। <laughs> लेकिन आ, चला गया फिलहाल बहुत तगड़ा खेल रहा था लेकिन अगर वो थोड़ा अगर और पेशेंस करता तो और अच्छे रन मार सकता और यहाँ पे एक विकेट नहीं होती New Zealand की। उसके बाद फिर केन विलियमसन आए। केन विलियमसन ने अगर हम बात करें तो चौदह गेंदें खेली सिर्फ़ एक चौका मारा है मतलब सिंगल सिंगल खेल रहा है वो। उसका स्ट्राइक रेट सौ का ही चल रहा है मेरे को पता था सौ का ही चलेगा इससे आगे नहीं बढ़ना वो क्योंकि नहीं मार पा रहा नहीं उसके साथ नहीं वो मतलब इंजरी के बाद वो ख़त्म हो चुका है एक तरीके से लेकिन हम क्या कर सकते हैं वो जो हो गया। डेवन कॉनवे की बात करें, डेवन कॉनवे भी बहुत आराम आराम से खेल रहे हैं। ओपनिंग बल्लेबाजी, अगर ये डेवन कॉनवे फ़िलहाल चलते तो यहाँ पे सौ रन होते। अगर डेवन कॉनवे भी तेल बजे तेल बल्लेबाजी नहीं, तेज बल्लेबाजी करते तो। अट्ठाईस रन हो चुके हैं इनके और उन्नीस गेंदों सॉरी हाँ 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 अट्ठाईस गेंदों का सामना करके उन्नीस रन मारे हैं। तो यही रहा था ओवर ओवर स्कोर अगर हम दस ओवर की बात करें तो जो मार्क एडार ने पहली विकेट ली थी अपनी। <laughs> देखो, छह गेंदबाज खिलाए इन्होंने, Ireland ने छह गेंदबाज। मतलब आधे से ज़्यादा लोग तो बल्लेबाजी करना भी जानते हैं और बॉलिंग करना भी जानते हैं। तो ये अच्छी चीज़ है कि हाँ अगर आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों करना आती तो फ़ायदा है। यहाँ पे पहली गेंद ग्यारहवें ओवर की, बॉलिंग करना है hand. Hand hand hand. Hand दे दो इसके कहीं और डेवन कॉनवे के पास। डेवन कॉनवे केन विलियमसन को पहली गेंद डालते हुए फिल हैंड, लेकिन उन्होंने सिंगल ले लिया। डेवन कॉनवे स्ट्राइक पर आ चुके हैं। डेवन कॉन जो दूसरी गेंद थी हैंड की, मुझे पता है ऐसे कमेंट्री नहीं होती है, I know, but आज आज के लिए अगर क्षमा चाहूँगा, अगर तुम्हें कुछ लग रहा है तो सॉरी यार। बाकी हालत तुम्हें दिख रही होगी, मेरे आवाज़ से पता चल रहा होगा, नाक से आ, आ से पता चल रहा होगा। <laughs> अरे भैया चौका मार दिया है, बहुत तगड़ा भाई डेवन कॉनवे, शुक्र है भाई चौका मार दिया है तुमने, धन्य हो प्रभु। <laughs> चौका चौका मारते ही इनके 25 रन हो चुके हैं और New Zealand के 82 रन हो चुके हैं, 82 रन हो चुके हैं। हिंदी थोड़ी मेरी खराब है, क्या बोलते हैं, अनासी बोलते हैं। <laughs> 82 को 80 और चलो जो भी बोलते हैं बोलते हैं। हैंड गेंद कर रहा था, तीसरी गेंद पे बहुत तगड़ा चौका मार दिया डेवन कॉनवे में, शुक्र है माता रानी का, जय हो भाई। ऐसी तगड़ा तगड़ा खेलो भाई तुम।
हाँ हाँ हाँ। New Zealand के 83 रन हो चुके हैं, बहुत तगड़ा खेल रही है। ये मारेगी भाई, इनका सात का रन रेट चल रहा है तो ये सात का रन रेट के साथ एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी रन New Zealand आराम से बना लेगी, कोई चिंता नहीं है। और अगर Ireland में ट्रैक्टर चल गया, ट्रैक्टर मतलब बल्लेबाजी ट्रैक और बारबेलिन चल गया तो हाँ मुश्किल हो सकता है कि New Zealand ये मैच हार सकती है। भाई वो भी तगड़ा खेलते हैं, वो ऐसे लुल्लू बुज्जू बच्चे तो ना, गुल्लू गुल्लू बच्चे। और यहाँ पे अरे भैया ये कड़ाकेदार छक्का मार दिया, बहुत तगड़ा बहुत तगड़ा केन विलियमसन ने। लेकिन यहाँ पे बाउंड्री चेक हो रही है, बाउंड्री चेक होते ही मैं थोड़ा एनर्जी में आ जाता हूँ ना, तो मेरे को लगता है छक्का, लेकिन यहाँ पे बाउंड्री चेक करी थर्ड अंपायर ने, तो ये चौक चौका चौका निकला। ये चौका केन विलियमसन ने लेग साइड की तरफ मारा है, फ्लिक कर दिया गेंद को, बहुत तगड़ा तरीके से फ्लिक करा और चौका मिड विकेट की तरफ गया ये चौका। बहुत ही चौंकानेदार चौका था ये, एक नंबर, एक नंबर बोलते पब्लिक। तो इस ओवर में मतलब दो चौके आ चुके हैं, मतलब अच्छा खेल रहे हैं। एक चौका डेवन कॉनवे ने मारा, एक चौका New Zealand, सॉरी ये केन विलियमसन ने। अरे यहाँ पे बॉल फिर से हवा, अरे यहाँ पे यार, यहाँ और, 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 यहाँ पे छक्का मार चुके हैं केन विलियमसन, कोई डरने वाली बात नहीं है। यहाँ पे बेहतरीन छक्का मार चुके हैं। और मैं हन्नी आपका कमेंटेटर आज लगे हुए हैं मेरे। छक्का मार चुके हैं, इसके बाद ग्यारह ओवर समाप्त हो चुके हैं और New Zealand के 93 रन, 93 रन हो चुके हैं। केन विलियमसन का जो स्ट्राइक रेट है वो भी बढ़, बढ़ रहा है अब। मेरी बात सुन रहे सब, देखो मेरी बात सब सुन लेते हैं यार, बस वही नहीं सुनती। यहाँ पे बहुत अच्छा प्रदर्शन, बहुत बढ़िया, शुक्र है भगवान जी का, मैं लड्डू चढ़ाऊंगा। यहाँ पे केन विलियमसन अच्छा खेल रहा है, 147 का स्ट्राइक रेट हो चुका है केन विलियमसन का। मेरी बातें सुन रहा है भाई, देख लो। 25 रन हो चुके हैं, सत्रह, सत्रह गेंदों का सामना कर चुका है। मतलब हाँ भाई लय में आ रहा है ये, अब लय में आ रहा है, चलो अच्छी बात है, क्योंकि अब सेमीफाइनल खेलेंगे New Zealand, मेरे को लग रहा है जहाँ तक। फिर देखो छह टीमें जो है ना लड़ रही हैं, आप बाजू में लड़ रही हैं, लड़ रही हैं, मतलब आनी तो चार टीम है मेरे हिसाब से, चार टीम जो आएंगी, India, South Africa, New Zealand, England. बाकी आप कमेंट में बताइए कि कौन सी टीम आएगी टॉप फोर में। बाकी तुम्हें पता है क्या Australia सकती है या फिर हाँ, बाकी पता नहीं भाई, बाकी तुम बताओ कौन आएगा जिसने सबसे मतलब पहले बताया उसको मेरी तरफ से जो तुम बोलो उसको मेरी तरफ़ से, ठीक है? <laughs> मैं ढंग की चीज़ मांगना। New Zealand के यहाँ पे 96 रन हो चुके हैं। बॉलिंग करना है डिलानी स्पिनर है ये। स्पिनर है स्पिनर हाँ स्पिनर है स्पिनर। यहाँ पे पार्टनरशिप बनती हुई। पार्टनरशिप अच्छी बन रही है डेवन कॉनवे और फिल सॉरी केन विलियमसन की। 44 की पार्टनरशिप बन रही है। अर्धशतक तो बनेगा ही बनेगा पार्टनरशिप के इन्होंने का। बत्तीस रन, बत्तीस गेंदों का सामना कर चुके हैं। बत्तीस गेंद खेली है, फोर्टी फोर्टी फोर रन की पार्टनरशिप बन चुकी है। यहाँ पे केन अरे भैया, मेरा काली नजरवा। यहाँ पे विकेट गिरवा। और यहाँ पे डेवन कॉनवे चलते बने पवेलियन की तरफ़। और जिस हिसाब से खेल रहे थे, एट्टी एट्टी फोर का स्ट्राइक रेट चल रहा था, बहुत आराम आराम से खेल रहे थे यार। क्या t20 में थोड़ा तेज खेलना होता है यार। वाइट कैप मिल रखी है बहन थोड़ा। लेकिन यहाँ पे डेवन कॉनवे जाते हुए पवेलियन की तरफ़, इसी के साथ यहाँ पे New Zealand के 96 के बाद, सॉरी, दो विकेट के बाद 96 रन पे खत्म हो चुके हैं। दो ओपनर गए, फिन अलान गए और डेवन कॉनवे ओपनर गए। अब यहाँ पे ग्लेन फिलिप्स आएँगे भाई, तगड़ा माल है वो वो बहुत तगड़ा माल है। वो क्या शॉट मारता है भाई, उसका जो स्टांस है, क्या खेलता है, इम्प्रोवाइजेशन बहुत तगड़ी, बहुत तगड़ी इम्प्रोवाइजेशन। अगर हम ग्लेन फिलिप्स की बात करें, ग्लेन फिलिप्स ने 64 भी मारे, 104 रन भी मारे। और अभी पिछले मैच में जो England बनाम New Zealand था उसमें 62 रन मारे हैं। क्या हो रहा है भाई ये? भाई ग्लेन फिलिप्स का तो 200 का स्ट्राइक रेट आज लग रहा है बहुत तगड़ा खेलेगा। जैसा अब यहाँ पे यहाँ पे कितने ओवर चुके हैं? यहाँ पे हो चुके हैं बारह ओवर हो चुके हैं, सॉरी बारह बारह ओवर चल रहा है, दो गेंद हो चुकी है, नाइन्टी सिक्स रन है। यहाँ पे और देखना कितने रन मारेगा बंदा ये। अगर ये ये Ireland की तरफ़ से सौ मारेगा, मैं लिख के दे रहा हूँ। अगर इसने सौ नहीं मारे तो कोई बात नहीं, और क्या कोई बात नहीं है, <laughs> सौ मारेगा ये। यहाँ पे तीसरी गेंद पे डॉट की डिलीवरी, भाई मेरा नाम बदनाम मत कर दियो बस। फिलिपी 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 ने World Cup में बहुत अच्छा प्रदर्शन करा है। अगर हम इन तीन मैचों की बात करें तो उन्होंने तीन मैचों में 104 प्लस 62 प्लस 64 प्लस, बताओ कितना होता है, उतने रन मारे हैं, ठीक है, तीन मैचों में, क्योंकि चौथा मैच नहीं हुआ था, उतने रन मारे उन्होंने, ठीक है। और इनका 200 का स्ट्राइक रेट है, मतलब बहुत तगड़ा स्ट्राइक रेट चल रहा है World Cup में। मैंने तो इन्होंने World Cup में ही देखा है। और यार, अरे यार देखा, मैंने कहा था ना ये बहुत तगड़ा बल्लेबाज है, ये मारेगा छक्के पे छक्के, तारे दिखाएगा सबको Ireland वालों को। बस अभी आउट ना हो जाए अगली गेंद पे। <laughs> और यहाँ पे बहुत तगड़ा छक्का मारा, तारे दिखा दिए, तारे जमीन पर लाद रखे हैं इन्होंने।
यार ज्ञान फिलिप्स तगड़ा खेलेगा, मुझे पता है। ये बहुत तगड़ा बंदा खेलता है। और इसी के साथ यहाँ पे सौ रन कंप्लीट हो चुके हैं New Zealand के 103 सौ रन तो कंप्लीट हो चुके हैं 103 के बाद, दो मिनट के बाद बारह ओवर खत्म होने वाले लास्ट गेंद है। और यहाँ पे तगड़ा खेल रही है। यहाँ पे अगली गेंद केन विलियमसन को डाली दिलानी ने और यहाँ पे सिंह कोई रन नहीं लिया आखिरी गेंद पे। इसी के साथ यहाँ पे New Zealand बारह ओवर के बाद 103 रन पे है। बल्ले बल्ले। क्या लगता है कौन जीतेगा यार? ये World Cup कौन जीतेगा? मेरे को तो लग रहा है भाई मेरी इंडिया जीतेगी। बाकी तुम्हारे को पता कोई Australia से बैठा हो इधर, कोई साउथ अफ्रीका से बैठा हो, कोई England से बैठा हो तो बताओ भाई अपने भी राय दो मुझे। आज मैंने व्रत रखा है माता रानी मतलब माता रानी के लिए, विवाह के लिए। ये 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 ये। बारह गेंद हो सॉरी बारह गेंद नहीं, बारह ओवर चुके हैं यार। आठ का आठ का रन रेट चल रहा है तो आठ का रन चल रहा है तो इसके मतलब इसका मतलब ये है कि इसका मतलब क्या हुआ तुम बताओ। इसका मतलब ये है कि आठ का रन रेट चल रहा है तो एक सौ सत्तर बनेंगे आराम से। अगर ये यही रन रेट दस पे पहुँच जाता है तो वन एटी थ्री रन हो जाते हैं। देखो New Zealand को भाई आज मैच ही जीतना पड़ेगा, हारना नहीं उन्होंने मैच। अगर हार गए तो England भी है अभी और Australia भी है। भाई कुछ भी हो सकता है, क्रिकेट है ये। हाँ लेकिन टॉप पे मैं मानता हूँ टॉप पे है, लेकिन पॉइंट्स भी अच्छे हैं, लेकिन अब यार पॉइंट्स घट भी तो सकते हैं अगर आप मैच हार गए तो। मैटर करता है पॉइंट, नॉट सॉरी पॉइंट नहीं, sorry net run rate. Point तो तीनों के सेम है। अगर New Zealand हार गई तो England भाई टॉप पे आ सकती है, क्योंकि अगर वो मैच जीत गए Sri Lanka से, और अगर Australia अगर जीत गई आज का मैच Afghanistan से तो वो भी टॉप पे आ सकती है, क्योंकि यार पाँच प्लस दो सात हो जाएँगे उनके तो टॉप पे एकदम से। कुछ भी हो सकता है भाई, क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है। यहाँ पे सबके घोड़े लग सकते हैं, सबके घोड़े घोड़े भाई घोड़े। <laughs> समझ रहे हो ना, समझ रहे हो? तो यहाँ पे बॉलिंग करना है एमसी कैर्थी, कैर्थी सॉरी कैर्थी लड़की, अरे यार Ireland की तरफ से फिलिप्स। यहाँ पे मुझे लग रहा है अ, अगली गेंद पे चौका या छक्का जरूर मारेंगे। ये ये टुपुक टुपुक करने वाले बल्लेबाज नहीं है, ये मारने वाले बल्लेबाज, क्योंकि जिस हिसाब से इनका स्टांस है वो थोड़ा मतलब ओपन स्टांस रहता है और पैरों को चलाते हैं बहुत तगड़े तरीके से और हर जगह जानते खेलना, सर्कल में खेलते हैं और वी में खेलते हैं, ये बहुत तगड़े तगड़े छक्के मारते हैं।
यहाँ पे तीन गेंद हो चुकी है और दो ही रन आए हैं, दो तीन गेंदों पे। फिलिप्स अभी भी स्ट्राइक पर है। पाँच गेंदों का सामना कर चुके हैं। 160 का स्ट्राइक रेट मतलब तुम पता कर सकते हो, ये स्ट्राइक रेट और बढ़ेगा अभी। विलियमसन छब्बीस छब्बीस रन मार चुके हैं उन्नीस गेंदों के सामने के 136 का स्ट्राइक रेट। चलो शुक्र है स्ट्राइक रेट बढ़ा केन विलियमसन का, मेरे बेटे का बेटे का नहीं है मेरा। आ, बहुत शाबादार, बहुत चकना चकना शॉट मार दिया इन्होंने फिलिप्स ने। एमसी कैर्थी की गेंद पे बहुत तगड़ा शॉट मारा, फ्लिक कर दिया, फ्लिक नहीं पुल कर दिया, सॉरी पुल कर दिया बहुत तगड़े तरीके से। क्या पुल मारा है, कड़ाकेदार आवाज आई, लेकिन कोई चांस नहीं था फील्डर के पास कि उसे रोक दे। रोक नहीं सकता, गेंद फिलिप्स ने मारा भाई, फिलिप्स ने मारा चौका। ये मुझे बल्लेबाज काफी अच्छा लगा New Zealand की अगर मैं बात करूँ। अरे भैया आ यहाँ पे चौकों की बरसात दिख रही है हमें, चौके बरस रहे हैं, बहुत बढ़िया, जैसे फ्री फंड में आए हो, बहुत तगड़े चौके बरस रहे हैं। अरे ज्यादा देर शांत नहीं कर सकते इस बल्लेबाज को, आप ज्यादा देर शांत नहीं कर सकते। अब Ireland है, Ireland जैसे <laughs> Ireland जैसे बॉलिंग बॉलिंग करने वाले बंदे इसको शांत नहीं कर सकते। New Zealand के 113 रन हो चुके हैं इसी के साथ, दो चौकों के बाद, समझ रहे हो। <coughs> हालत खराब हो चुकी है तुम्हारे भाई की, लेकिन हार नहीं मानते। इसी के साथ तेरह ओवर हो चुके हैं, New Zealand के 114 रन हो चुके हैं, दो विकेट भी हो चुकी है। डेवन कॉनवे, फिलनान, नान नान याद आ गया यार इसी साथ। ओए होए होए, नहीं खा सकता लेकिन। देखा फिलिप्स भाई अभी आया है और दो चौके मार चुका है, एक छक्का, मतलब आठ गेंद खेल चुके हैं और सत्रह रन भाई। ये बंदा मारेगा शतक, एक और शतक आएगा इसके बल्ले से, इसके बल्ले से आएगा एक और शतक। ना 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 ना। हालत बेहाल है तुम्हारे दिल की शान है। अरे यार अगर आज Australia जीत गई ना, Australia मेरे को लग रहा है Afghanistan से आज जीत जाएगी। कैसी बातें कर रहा हूँ, Afghanistan के लिए तो ये मतलब ऐसी मैच है ना, उनके लिए तो ये जरूरी मैच तो ना, क्योंकि Afghanistan तो बाहर हो चुकी है। हाँ लेकिन चोट तो लग जाएगी अगर Afghanistan जीत गई तो, चोट लगेगी भाई, वो बाहर होगी Australia, एक एक सेकंड में बाहर होगी, एक सेकंड में। और Australia ऐसी टीम भी नहीं, Australia यार उनको पता है। और यहाँ पे एक विकेट हो गई है मेरे फेवरेट बल्लेबाज की। <laughs> बल्लेबाजी क्या कर दिया, मेरा नाम बदनाम कर दिया मैं। फिलिप्स यहाँ पे विकेट गिर चुकी है फिलिप्स की, जो कि बहुत तगड़ा खेल रहे थे। दो चौके मार चुके थे, एक छक्का भी मार चुके थे। आठ गेंदों का सामना कर रहे थे, सत्रह रन मार चुके थे भाई। अभी टाइम था यार, एक गेंद तो यार ज़रूरी तो ना एक गेंद तो मारना है। और यहाँ पे डेलानी ने गेंद डाली थी अपनी अपनी गेंद नहीं सॉरी बॉल डाली थी। बॉल भाई, अपनी बॉल डाली और विकेट ले ली है। यहाँ पे इसी के साथ यहाँ पे New Zealand के 114 रन के बाद तीन विकेट हो चुकी हैं, जिसमें से कि फिल जा चुके हैं, डेवन कॉनवे और जो World Cup में छा रहे थे, बड़े ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है, ग्लैन फिलिपी। मिचिल अगले बल्लेबाजी डगआउट से करने आए हैं, पहुँच चुके हैं ग्राउंड पे। Mitchell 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 D Mitchell तो इतने खास बल्ले ओ, नहीं नहीं डी मिचेल का भाई स्ट्राइक रेट नहीं स्ट्राइक रेट नहीं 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 जी डी मिचेल नहीं। बाकी क्या पता कुछ भी हो सकता है। और मेरे आ हा हा हा। और England का भाई बड़ा खतरनाक मैच है Sri Lanka के साथ। लंका लगा सकती है एक सेकंड में Sri Lanka, ना खुद जाएगी ना दूसरों को जाने देगी। मुझे लग नहीं रहा Sri Lanka, क्योंकि उसमें धनंजय डिसिल्वा क्या खेला यार, Afghanistan को कोई चांस ही नहीं दिया। मेरे को लग रहा है घोड़े लगा के जाएगी, आराम से घोड़े लगाएगी, एक नंबर लगाएगी देख लेना England को, क्योंकि Sri Lanka भी यार कम नहीं है। यहाँ पे डेलानी दो विकेट उनकी, दो विकेट प्राप्त कर चुके हैं छब्बीस रन दे के। चौथ उनका ये लास्ट ओवर है, सात की इकोनॉमी चल रही है उनकी डेलानी की। ये अच्छे अच्छे बॉलर लगे मुझे, ये विकेट लेते हैं, ये तो अच्छे विकेट लेते हैं। यहाँ पे विलियमसन छब्बीस रन मार चुके हैं उन्नीस गेंदों के सामने। विलियमसन अब शांत हो गए क्योंकि विकेट गिर चुकी है तो शांत रहना पड़ रहा है उन्होंने। यहाँ पे बल्लेबाजी New Zealand की तरफ से करना है मिचेल, दो गेंदों का सामना करके सिर्फ दो रन ही मारे हैं, सौ का स्ट्राइक रेट। अब मेरे को लग रहा है थोड़ा शांत हो गया माहौल क्योंकि विकेट गिर चुकी हैं, तीन खतरनाक बल्लेबाज जा चुके हैं New Zealand के, और उनका मेरे को प्रदर्शन पता था कि ये ऐसे ही करेंगे। अरे कहाँ मारा ग्लैन फिलिप्स शतक। मिचेल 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 की अगर हम बात करें World Cup की, तो मिचेल ने इतना खास प्रदर्शन इसने भी नहीं करा, क्योंकि मैं कहता रहा हूँ New Zealand ने बल्लेबाजी करी कहाँ है, वो टॉप में इसलिए आई क्योंकि बॉलिंग बहुत तगड़ी थी भाई। बॉलिंग में कह सकता हूँ ट्रेंट बोल्ट, साउदी, ये तगड़े बहुत बहुत, और फर्गुसन और वो सऊदी सऊदी रोशन सिंह सऊदी, बहुत, और सेंटनर भी, ये अच्छे बॉलर हैं तो इस वजह से टॉप पर है वो आज New Zealand. बाकी ऐसा उन, क्योंकि उनकी बल्लेबाजी इतनी स्ट्रांग नहीं है New Zealand की। अगर इंडिया और New Zealand का मैच हुआ हो तो इंडिया ही जीतेगी, क्योंकि बल्लेबाजी नहीं है ना, इंडिया के पास बल्लेबाज बहुत तगड़े हैं। New Zealand New Zealand में मैं कम नहीं समझता, लेकिन बॉलिंग बहुत तगड़ी है। New Zealand बॉलिंग से ले जाएगी भाई। यहाँ पे अगर इन्होंने एक एक सौ चालीस भी मार दिए ना New Zealand में, बॉलिंग आराम से ले जाएगी, बहुत तगड़े तरीके से ले जाएगी। इसी के साथ यहाँ पे ओवर समाप्त हो चुके हैं। चौदह ओवर के बाद यहाँ पे New Zealand के एक सौ अट्ठारह रन हो चुके हैं। आठ का रन रेट चल रहा है, मतलब 160 बनेंगे आराम से, 170 भी बन सकते हैं। विलियमसन स्ट्राइक पर आ चुके हैं। विलियमसन आज रन मारेंगे, मारेंगे भाई मारेंगे, लेकिन अब मेरे को लग रहा है जिस जिसको मैंने बोला वो सब कल्टी होते गए हैं। लग रहा है अभी कल्टी ना हो जाए, पतली गड़ी ना पकड़ ले अपनी है। बाकी दुख तो हुआ, but is a great batsman भाई। ऐसी मैं अगर विलियमसन भाई सॉरी अगर कुछ बुरा लगा तो। <laughs> ऐसा लगा सुन रहे हो, बट हाँ बहुत तगड़ा बल्लेबाज है यार। ऐसी वर्ल्ड के बल, बल्लेबाज नहीं है पांच ये, जैसे मैंने गिनवाए जो Smith, Root, Virat Kohli, Babar Azam, Kane Williamson, महान बल्लेबाज है। और होता है, सब होता है, सबके साथ होता है, हमारे साथ भी हो रहा है चीज़ें, बट कोई दिक्कत नहीं। तुम साथ हो ना, कुछ नहीं होगा हमें, बस भगवान हमारे साथ है और तुम साथ हो, कुछ नहीं होगा। बस तुम्हें बस क्या करना है, आज 500 लाइक्स कर देनी है और अच्छे व्यूज आने यार, क्योंकि हम हम भी पाकिस्तान की तरह बाहर हो चुके थे इस World Cup से <laughs> एक तरह से। तो सब्सक्राइब करो यार, 130 पे लेके जाओ हमें। जो अगर तुम्हें वो बात सुनाऊंगा ना तुम्हें पता चलेगा कि हमारे साथ क्या हुआ है और हमने कैसे, मतलब उस भाई ने जो मतलब इस ऑनर है इस चैनल का, कैसे उसने बंदे ने भाई मतलब लड़ा है वो इतने दिनों तक, उस पर दिल पे क्या बीत रही थी उससे पूछो। करण भाई एक बारी फिर से यार शाउट आउट है करण भाई को, लाइव चैट पे करण भाई के लिए दंगे मचा दो यार। मैं हन्नी, वो करण, मेरे करण बहुत तगड़े हैं। लव यू करण भाई, ऐसी मेहनत करते रहो यार, तुम्हारा चैनल बहुत तगड़ा बढ़ेगा। मचा दो यार करण भाई के लिए तो तुम्हारे लिए इतनी मेहनत करते हैं, सिर्फ तुम्हारे लिए, चाहे कुछ भी हो जाए ना, चाहे बारिश आ जाए, चाहे मैं कहूँ बाढ़ भी आ जाए, चाहे मैं कहूँ पता नहीं क्या क्या आ जाए, बंदा ना हार नहीं मानता। और यार यही ऐसी बंदे ना जीवन में सक्सेसफुल होते हैं, सक्सेसफुल होते हैं। बहुत तगड़ा बंदा है भाई वो।
सुन रहा है, मेरी बातें सुन रहे हो, कह रहा है, भाई ने रुला दिया <laughs> लेकिन बहुत तगड़ा बंदा है। सल्यूट है उनकी फैमिली को भी, जो उनका साथ देते इतना। बंदा भाई दिन रात मेहनत करता है। ऐसी उसकी एक सौ पच्चीस के नहीं हो चुकी है सब्सक्राइबर बहुत मेहनत करी, चार साल लगे बंदे को यार। Shout out bro shout out दिल से शाउट आउट ब्रो और हम भी मेहनत करेंगे उनके साथ तो हम भी बढ़ेंगे आगे ब्रो और यहाँ पे पंद्रह ओवर की चार गेंदें हो चुकी है। और अगर हम बात करें इस चार गेंदों में सिर्फ़ तीन ही रन आए हैं। और यहाँ पे एक ओवर थ्रो दे दिया है और जो चौथी गेंद जो डॉट थी वहाँ पे सिंगल <laughs> ले लिया है डी मिचल ने। तो स्ट्राइक रेट तो गिरते जा रहा है केन भाई। मेरी बात गौर करी, सुने सबने ना कि क्या हुआ? चीज़ें हुई भाई, तुम बस तुम्हारा सपोर्ट चाहिए, हम तुम बस तुम्हारा सपोर्ट हो गया ना बस, हम कुछ भी कर सकते हैं बिकॉज़ तुम नहीं तो हम नहीं। बस अब ज़्यादा इमोशनल नहीं करना मुझे। <laughs> कहीं तुम रोने ला लग जाओ। कुछ बंदे होंगे तो कह रहे होंगे, साले क्या बकबक कर रहा तू ये? उनको तो मैं बताऊँगा, आ रहा हूँ मैं थोड़ी देर में आ रहा हूँ। New Zealand में सॉरी New Zealand में नहीं, New Zealand के 123 रन हो चुके हैं तीन मिनट के बाद पंद्रह ओवर समाप्त होने वाले हैं और 123 रन ही है सिर्फ़, और पाँच और बचेंगे इसके बाद सिर्फ़। तो बना लेंगे यार एक सौ साठ, एक सौ सत्तर। यहाँ लिटिल बॉलिंग करने आए थे Ireland की तरफ़ से। तीसरा ओवर है उनका और कोई विकेट नहीं लिया लिटिल ने यहाँ पे, और चौदह रन दे चुके हैं, चार की इकोनॉमी। और यहाँ पे बहुत लंबी वाइड बॉल, यहाँ पे एक और एक्स्ट्रा रन मिलते हुए New Zealand को, उनके स्कोर बोर्ड में एक रन और एक्स्ट्रा जुड़ गया है New Zealand के, इसी और 124 हो चुके हैं वाइड बॉल के साथ New Zealand के। डी मिचेल स्ट्राइक पर है, विलियमसन अभी भी स्ट्राइक पे खड़े हुए हैं, मतलब सॉरी क्रीज पे टिके हुए हैं। उनको टिकना यार, कैप्टन है भाई, उन कैप्टन के पास एक बहुत तगड़ी आज अपॉर्चुनिटी है, एक आसान मैच। और यहाँ पे मेरा वाला चार्ट चौका झड़ दिया है मिचेल ने, बहुत ही सेक्सी चौका था, मजा आ गया मुझे। ओए होए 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 होए, आज तो पार्टी बनती है, आज की पार्टी बनती है, मेरा व्रत है। सॉरी अगर खांसी की आवाज आ रही हो तो, बट इट्स प्रॉब्लम ब्रो। तो यहाँ पे New Zealand के 128 रन हो चुके हैं तीन मिनट के बाद 15 ओवर की समाप्ति पे, और टिके हुए हैं अभी भी डी मिचेल और डेवन, ओ सॉरी डेवन कौन मेरे को, हाँ सॉरी केन विलियमसन भाई साहब, जो कि टिके हुए हैं, अपनी एक जिम्मेवारी समझ रहे हैं।
New Zealand New Zealand अगर आप भी गई तो लग नहीं रहा जीतेगी मैच, वर्ल्ड कप जीतेगी जहाँ तक मुझे लग रहा है, क्योंकि गेंदबाजी यार कितना मतलब यार बैटिंग भी तो करनी पड़ेगी तुम्हें ढंग से। भाई ओपनर ही नहीं चल रहे, ओपनर मेन होते हैं, वही तो तुम्हें शुरुआत देते हैं कि हाँ यार ओपनर अगर मारेगा रन तभी तो हाँ टीम की एक नींव बनेगी, एक मतलब एक जड़ बनेगी, हाँ मजबूत। यार ओपनर चले, मान लो ओपनर ने पचास पचास रन भी मारे तो अच्छा मतलब स्कोर खड़ा हो जाता है यार, मतलब सौ रन भाई बहुत तगड़े होता है। अगर दस ओवर में मतलब नहीं दस ओवर में नहीं आठ या नौ ओवर में अगर मतलब सौ रन भी मार देते हैं ओपनर अच्छे से, उसके बाद कोई टेंशन ही नहीं है तुमने भाई तीन मिनट। और यहाँ पे एक करारा वारा शॉट मार दिया है विलियमसन, छा रहे हो गुरु, छा गए गुरु, शाबाश, बहुत तगड़ा। रिस्ट का बहुत अच्छा उपयोग करते हैं केन विलियमसन, रिस्ट क्योंकि पैर नहीं चलाता है, टाइमिंग बहुत तगड़ी करता है बंदा। लेग साइड पे गेंद थी उसने स्क्वायर लेग की तरफ बहुत तगड़ा शॉट मारा यार, जो रुकने का नाम रुक नहीं रोक ही नहीं सकता क्योंकि टाइमिंग बहुत तगड़ी करता है। रिस्ट बहुत अच्छी चलती है केन विलियमसन की, पैर ना चले ना चले, टाइमिंग है, रिस्ट वर्क बहुत तगड़ा है। रिस्ट वर्क क्योंकि रिस्ट मेन है ना, अब रिस्ट से कहीं पे भी शॉट मार सकते हो, तो कैसे भी शॉट मार सकते हो। पैर चलाना, पैर चलाने क्या है, पैर चलाता है लेकिन थोड़े थोड़े चलाता है, मतलब छोटे, लेकिन अच्छा बल्लेबाज है। तीसरी गेंद पे <coughs> कोई रन नहीं, डॉकरेल स्पिनिंग गेंदबाजी करना है और कोई रन नहीं दिया है। 132 रन हो चुके हैं New Zealand के, अच्छी बात है भाई। और यहाँ पे बॉल हवा में, क्या ये चौ नहीं नहीं यार ये छूट गया, ये तो दो रन मिल चुके हैं यहाँ पे केन विलियमसन को, और केन विलियमसन अपने पास ही स्ट्राइक रख रहे हैं। सोचे थोड़ा रन बनाए, थोड़ा और अच्छा रन बनाए इस ओवर में, कम से कम मतलब सोलह ओवर तक उनके 150 पहुँच सोच रहे हैं, वो सोच रहे हैं, बाकी उनके ऊपर डिपेंड करता है क्योंकि New Zealand को जीतना है भाई ये मैच, अगर उन्हें <coughs> टॉप फोर टीम में आना तो। अभी बात हो रही है सिर्फ टॉप फोर की, क्योंकि चार टीमें जाएंगी, फिर उसमें से होगा नॉकआउट वॉकआउट होगा, फिर एलिमिनेट होगा, फिर जो लास्ट में जो होगा जो भी होगा वो होगा। लेकिन अभी यहाँ पे बात हो रही है सिर्फ टॉप फोर टीमों की अभी, लेकिन जो बात हो रही है टॉप सिक्स टीम की, जो कि उस टीम उस पॉइंट टेबल में देगा और इस पॉइंट टेबल में देगा। वहाँ पर अगर हम बात करें तो इंडिया, साउथ अफ्रीका, पाकिस्तान है, है ना, तीसरे नंबर मेरे ख्याल। और यहाँ पे अगर बात करें, यहाँ पे है ग्रुप वन की बात करें तो New Zealand, Australia और सॉरी New Zealand, England और Australia, ये वाइज है। यहाँ पे पॉइंट्स बिल्कुल सेम है उनके। देखो मुझे वहाँ से तो लग रहा है कि वहाँ से तो इंडिया जानी ही जानी है। यहाँ पे यहाँ पे पांचवी गेंद पे चौका लग गया था, यार केन विलियमसन सही खेल रहा है। स्ट्राइक रेट बढ़ रहा है उसका, बहुत तगड़ा मिल रहा है, बहुत तगड़ा मार रहा है गुरु। समझ रहा है, मेरी बातों को समझ रहा है, मैं इसका गुरु, नहीं मैं इसका गुरु, मैं इसका मतलब लग रहा हूँ थोड़ा, मेरी बातें मान रहा है, बहुत तगड़ी है। थैंक यू भाई थैंक यू मेरी बातें मानने के लिए। मेरी और कोई बातें तो मानता नहीं है। <laughs> नहीं मानते लोग, मानते कुछ कुछ। बाकी <laughs> ट्वेंटी नाइन रन ट्वेंटी नाइन गेंद खेल चुका है फोर्टी टू रन मार चुके हैं, बहुत अच्छा स्ट्राइक रेट है यार। आज बहुत अच्छा खेल रहा है। पिछले मुकाबलों की बात करें तो उनको जाने दो, जो हो गया हो गया। हमें आज का देखना है, आज क्या है। <laughs> But is a great batsman और इसके साथ ओवर समाप्त हो चुका है। सोलह ओवर क्या था, एक सौ चालीस रन हो चुके हैं New Zealand के। मैंने कहा था ना, अपनी जिम्मेवारी समझ रहा है। स्ट्राइक इसलिए रख रहा है अपने पास। 140 रन मार चुका है, बारह रन आए हैं पिछले ओवर से डॉकरेल के, दो ओवर डाले और अट्ठारह रन दे चुके हैं। ओए होए होए होए। अरे भैया, यहाँ पे एडार बॉलिंग करना है। सोलवा ओवर Ireland की तरफ़ से एडार को दिया गया बॉलिंग। New Zealand 141 पे पहुँच चुकी है। पहली गेंद वाइड बॉल डाल दी यार। वाइड गेंद डाल दी, डील। मिचेल भाई साहब स्ट्राइक पर है, सात गेंदों को सामना कर चुके हैं, नौ रन मारे हैं। विलियमसन भी अच्छा खेला भाई, अच्छा खेल रहा है, मतलब खेला नहीं, खेल रहा है, बहुत तगड़ा खेल रहा है। I appreciate bro, appreciate, I feel you bro, I appreciate you bro. 144 का पहुँच चुका है भाई, मतलब स्ट्राइक रेट में बहुत अच्छी बढ़ोतरी हुई है। थोड़ी खराबी हो गई थी घर में कुछ। आ हा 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 हा, ये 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 चौका मार दिया, करारा चौका, लाइक पापा चौका मार दिया भाई डी में चलने, डार की गेंद।
चौका मार दिया है तीसरी गेंद पे। मिचेल ने डार की डार गेंदबाजी कर रहे थे, चौका मार दिया New Zealand के 147 हो चुके हैं, तीन विकेट के नुकसान पे। आठ का आठ का आठ का स्ट्राइक रेट रन रेट चल रहा है। यहाँ पे फिर से बॉल हवा में, क्या ये कैच होगी? नहीं, यहाँ पे दो रन मिल चुके हैं। दो रन, अभी भी मिचेल स्ट्राइक पर है। मिचेल ट्राई कर रहे हैं कि कैसे ना कैसे करके थोड़ा चौका छक्का लाए। 149 रन हो चुके हैं मतलब अच्छा खेल रहे हैं, बहुत तगड़ा खेल रहे हैं। अरे भाई यार, चार गेंदों की बात करें तो यहाँ पे चार गेंदों पे दस रन आ चुके हैं, बहुत महँगा ओवर जा रहा है ये। मैंने कहा है कि हाँ यहाँ पे 180 रन बनेंगे, 180 भी नहीं 190 बन सकते हैं अगर ऐसे खेलते रहे तो। और नहीं तो क्या, एन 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 एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी तो बन सकते हैं। हाँ, एनर्जी के लिए माफ़ करना मुझे, कुछ होते बंदे कह रहे हैं एनर्जी नहीं है, एनर्जी का क्या करना है भाई। हाँ करना भी, एनर्जी मानता हूँ मैं, एनर्जी कमेंट्री में चाहिए मैं मानता हूँ, बट थोड़ा दिक्कत है, अब क्या कर सकते हैं। बट हाँ यार अच्छी बात है, तुम सुन तो रहे हो हमारे साथ जुड़े हुए तो बातें तो हो रही है, तुमसे बातें भी करनी है आज इतनी खतरनाक। New Zealand के एक सौ बावन हो चुके तीन विकेट नुकसान पे सत्रह ओवर की समाप्ति पे। पिछले ओवर की बात करें तो बारह रन आ चुके हैं अडार की, अदार ने, अदार का तीसरा ओवर था और इकतीस रन ले चुके हैं और एक विकेट एक विकेट भी ले चुके हैं। विलियमसन बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, चार चौके मार चुके हैं, एक छक्का, 145 का स्ट्राइक रेट। और मिचेल की बात करें जो उनके साथ खड़े हैं, सत्रह रन मार चुके हैं ग्यारह गेंदों का सामना करते हुए, दो चौके, कड़ाकेदार दो चौके मारे हैं, स्ट्राइक रेट 154 का। बाकी आज देख New Zealand जीतेगी, आज New Zealand जीतेगी। कमेंट में बताओ New Zealand कि क्या कि, मतलब आज जीतेगी कि नहीं जीतेगी, क्योंकि बॉलिंग बहुत तगड़ी है भाई। और ये भी बताओ क्या ट्रेंट बॉल और सऊदी कितनी विकेट लेंगे, पाँच पाँच, चार चार या तीन तीन, या फिर स्पिनर अपना कमाल दिखाएँगे। जिस हिसाब से पिच है उस हिसाब से, जिस हिसाब से हमने देखा Ireland की मतलब गेंदबाजी, उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि बैटिंग पिच बहुत अच्छी है, ये बैटिंग पिच बहुत अच्छी है, बॉलिंग के लिए मतलब थोड़ी मतलब हाँ यार मतलब कह सकते हैं कि हाँ वो बात नहीं, वो नमक नहीं है, समझ रहे हो ना। हाँ लेकिन बैटिंग के लिए मुझे अच्छी लगी क्योंकि <laughs> इतने रन आ गए हैं तो उनके भी तो आ सकते हैं। बाकी बॉलिंग पे डिपेंड करते हैं कि आप कैसी बॉलिंग करते हो। यहाँ पे बॉलिंग करना है एम सी कैथ, जिन्होंने एक भी विकेट नहीं लिया है, और इनका ये लास्ट ओवर है, इकतीस रन सॉरी सत्ताईस रन दे चुके हैं अपने ओवर में। डी मिचेल यहाँ पे स्ट्राइक पर है, पहला जो गेंद था वहाँ पे दो रन ले चुके हैं और अपने पास ही स्ट्राइक रखी है इन्होंने।
ओ, यहाँ पे एक और दो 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 सिंग, दो गेंदों पे बहुत तगड़े दो सिंगल ले लिए हैं। बहुत अच्छी साझेदारी दिखती हुई मुझे। बहुत तगड़ी। और यहाँ पे New Zealand के New Zealand के यहाँ पे 153 रन हो चुके हैं। और मैं ढूंढ रहा हूँ, लेकिन वो मुझे मिल नहीं रहा। दो गेंदों के बाद चार रन। मिचेल मिचेल विलियमसन, मेरे बच्चे 45 रन और एक बंदा खेल रहा है 45 पे। और यहाँ पे पार्टनरशिप भी बन रही पार्टनरशिप ये तीसरी पार्टनरशिप है, पहली सॉरी दूसरी पार्टनरशिप है, जो पहली विकेट की जो पार्टनरशिप थी केन विलियमसन और डेवन कॉनवे की बात करें तो उनकी 44 रन की पार्टनरशिप थी। 44 रन नहीं 50 रन की पार्टनरशिप थी और यहाँ पे दूसरी विकेट की पार्टनरशिप बन रही है। बहुत तगड़ा मामला पानी लग रहा है मुझे। तीसरी विकेट हाँ तीसरी तीसरी हाँ तीसरी विकेट हाँ हाँ ठीक है, ओके। मतलब दो पार्टनरशिप तो हमें दिखी, एक तो डेवन कॉनवे और केन विलियमसन की, और यहाँ पे केन विलियमसन और डी मिचेल की पार्टनरशिप दिख रही है कि हाँ बंदे समझ रहे हैं कि हाँ हमें स्कोर बहुत तगड़ा, और यहाँ पे करारा छक्का दे दिया कर दिया है बाहर, स्टेडियम के बाहर बिल्कुल एक तगड़ा छक्का, गगन छूमी छक्का, गगन छूमी छक्का। <laughs> बड़ी हॉर्नी लग रही है मेरे को आज। बाकी देखते हैं क्या होता है। New Zealand के 163 रन हो चुके हैं इसी के साथ। सिर्फ तीन, दो ओवर बचे हैं, 2.2 ओवर बचे हैं सिर्फ। 163 रन हो रहे हैं। यहाँ पे 9 का रन रेट पहुंच चुका है, बहुत तगड़ा रन रेट। अगर यही रन रेट थोड़ा 10 का हो जाए, मतलब और रन आ जाए, दो गेंदें बची इस ओवर में, 11 रन आ चुके हैं चार गेंदों पे 11 रन। अगर मान लो 10 रन हो रहे थे, मतलब छक्का या चौका, तो हाँ, अगले फिर दो ओवर में बहुत तगड़ा मजा आएगा, फिर 200 तक पहुंचेगी अगर 10 ओवर तक। हाँ अगर देखा, मेरी बात मान ली, मेरी बात मान ली, मेरी बात, और मेरी बात मान, जो मेरी बात मान ली और चौका पाली। टन टन टन। इसी के साथ यहाँ पे 167 हो चुके हैं New Zealand के खाते में जुड़ चुके हैं, बहुत तगड़े। और यहाँ पे इसी के साथ विलियमसन का अर्धशतक पूरा हुआ और यहाँ पे वो हाथ हिलाते हुए, मेरा अर्धशतक हो गया है। <laughs> और यहाँ पे उन्होंने बहुत तगड़ा हाथ हिलाया और लोग तालियां बजाते हुए बहुत तगड़ा खेल रहे हैं केन विलियमसन। एक सौ सड़सठ का स्ट्राइक रेट। आज मेरी बात मान ली, बात मान ली मेरी बात। और यहाँ पे मुझे लग रहा है, अरे मैंने क्या कहा था भाई, मैंने क्या कहा था, वही हुआ भाई जो कहा था यार, ये ये ओ हो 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 हो, मैंने कहा था ना एक और छक्का एक चौका आएगा। देख ले यार, मैं छट्टा लगा रहा है। <laughs> देख रहे हो मुझे तुम, देख रहे हो प्रिडिक्शन, देख रहे हो तुम मेरी, देख रहे हो तुम मेरी प्रिडिक्शन।
भाई जो खाता वो हो रहा है। पूछ लो तो मैं जो तो पूछना है। <laughs> बस वो मत पूछना कि मेरी क्या ऑन होगी, क्या होगी। वो तो मैं मेरे भी लाले लगे पड़े भाई। लेकिन देखा जो मैंने कहा था वो हो गया है। यहाँ पे एक चौका, एक छक्का आ चुका है मतलब रन रेट आए होए होए बल्ले thank you God thank you thank you मेरी इतनी तारीफ़ मत करो। <laughs> अब मेरे को इतना भी खास नहीं। New Zealand के के साथ 173 रन हो चुके हैं। तीन विकेट नुकसान पे 18 ओवर के बाद। यार ये तो सच में यार मतलब चमत्कार हो गया यार ते। बहुत तगड़ा चमत्कार हो गया। मतलब मेरे को विश्वास नहीं हो रहा कि मैंने जो बोला वो हो गया। देखा, जो बोलते हैं वो होता है। और एमसी कहती के ओवर समाप्त हो चुके हैं, चार ओवर समाप्त हो चुके हैं उनके। और यहाँ पे केन विलियमसन तगड़े फॉर्म में आ चुके हैं, इकसठ रन <laughs> मार चुके हैं। माचो कर सक, माचो कर चुके, माचो कर चुके हैं Ireland की। 179 रन का स्ट्राइक रेट। और मेरी यहाँ बहती हुई, क्या बहती हुई, मेरी नाक बहती हुई। <laughs> हा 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 हा। ओ मैं तेरी भैया की, यहाँ पे केन तेजी, बहुत तेजी बाजी कर रहे थे, कैट सीन में आ चुके थे, अच्छा स्कोर और बना सकते थे, मतलब आज मार सकते थे और रन और रन आ चुके थे, लेकिन यहाँ पे चलते बने, लेकिन बहुत अच्छी साझेदारी जो करी उन्होंने डेवन कॉनवे और मिचेल के साथ, जो ये पार्टनरशिप थी, साठ रन की पार्टनरशिप थी केन विलियमसन मिचेल की, लेकिन ये टूटती हुई। और इन्होंने बहुत अच्छा, मतलब इतना, मतलब केन विलियमसन बहुत तगड़ा आज खेला है, आज मतलब मजा आया कि हाँ यार ये बल्लेबाज है, इसने अच्छा खेला आज, इसने रन अच्छे मारे, जो रन चाहिए थे, जिसे हम मान लो हम बारहवें तेरह की बात करें तो 108 113 पे खेल रहे थे, लेकिन उसके बाद उसके बाद इकसठ रन मारे, बहुत तगड़ी बल्लेबाजी, क्या बात है। और यहाँ पे जिमी नीशम आया है, जिमी नीशम भी, जिमी नीशम की अगर हम स्ट्राइक रेट की बात करें तो 200 का स्ट्राइक रेट होता है, लेकिन हमें दिखा नहीं है कि हाँ हिट हिटर विटर कुछ हाँ तगड़े मगड़े मारे। मैंने कहा था ना आज जो मैं कह रहा हूँ वही होगा। हाँ हमारा भाई किसी से कम है क्या। यहाँ पे लिटल के दो ओवर हो चुके हैं, सॉरी दो ओवर नहीं, सॉरी दो गेंद हो चुकी है, उनका लास्ट ओवर है लिटल का ये। अगली जो दो, दो गेंद दूसरी गेंद पे आउट हो चुके हैं। अबे अबे क्या है ये, क्या है भाई, यहाँ मैं अभी बैठा ही हूँ सिर्फ और विकेट। बताओ बहन, बहन का पकौड़ा कर दिया है इन्होंने। और यहाँ पे जिमी नीशम चलते हुए अभी तो आए थे और अभी को जाएँगे मरवा आ, आ, आ। तो यहाँ पे लग रहा है मुझे रिव्यू लिया है उन्होंने, जिमी नीशम ने, एल पी डब्ल्यू करार गया था।
गेंद की, अगर हम गेंद की बात करें तो यहाँ पे बहुत तगड़ी अपील हुई है। मिडल स्टंप के पास है, मुझे लग रहा है आउट ही होंगे क्योंकि पैर मिडल स्टंप के पास है, इनसाइड द लाइन है विकेट के। बाकी तब भी उन्होंने ले लिया क्योंकि उन्हें लग रहा है कि हाँ भाई नॉट आउट है। क्या उन्हें लग रहा है शायद से बल्ला लगा है, मेरे हिसाब से बल्ला नहीं लगा है, इनसाइड द लाइन उनका पैर है तो आउट ही है एक तरीके से। लेकिन यहाँ पे थर्ड अंपायर सुट्टा पीने के बाद थोड़ा देख रहे हैं कि मेरा काम आ गया है, तो अब देखते हैं क्या होता है। अच्छी गेंद थी, गुड लेंथ की गेंद थी, एंगल से आया था गेंद, बहुत तगड़ा गेंद आया था और सीधे जाके पैर पे लगा, मिडल स्टंप पे लगा जाके पैर पे, तो इनसाइड द लाइन है तो आउट हो सकता है। लिटिल की अगर ये अगर ये आउट है तो दूसरी विकेट होगी, दूसरी विकेट। रिव्यू लॉस यहाँ पे भैया, यहाँ पे रिव्यू लॉस हो चुका है। एक सेकंड में अभी आया, मैं कुछ धोकर आ रहा हूँ। ओए होए, अरे अरे आ गया मैं वापस। और यहाँ पे क्या मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे तो भैया बड़ा ही करारा वाला चल रहा है। यहाँ पे तो तीन गेंदों पे तीन आउट, ये क्या चल रहा है भाई? ये अभी तक अभी तक तो इतना तगड़ा माहौल चल रहा था। विलियमसन आउट और फिर ये जिमी नीशम आउट, अब सुअर भी, सॉरी सुअर नहीं है उधर, सॉरी <laughs> सुअर नहीं है, वो है सेंटनर, सेंटनर भी आउट, मतलब तीन विकेट ले चुके भाई लिटल। बहुत तगड़ी गेंदबाजी भाई साहब, डंडे गाड़ दिए उन्होंने, डंडे झगाड़ दिए। और यहाँ पे मुझे लग रहा है एक और हैट्रिक, ओ हैट्रिक।
<laughs> मेरी जान। <laughs> और यहाँ पे मेरी सेटिंग होते हुए <laughs> और मैं यहाँ पे बंदी से बात करते हुए कि मेरा फ़ोन बहुत करती है मुझे बहन के। इसलिए क्या आते हैं सिंगल लाइफ सबसे अच्छी लाइफ। ऐसे पंगे लोगे तो दंगे होंगे ही होंगे। यहाँ पे रिव्यू लॉस हो चुका है, यहाँ पे मिस्टर सेंटनर ने एलपीडब्ल्यू का सॉरी एलपीडब्ल्यू हो गए थे। और यहाँ पे भी अच्छी गेंद डालते हुए मिडल स्टंप, क्योंकि देखो जो भी तीनों विकेट की बात करें हम, अगर हम केन विलियमसन, मिस्टर सेंटनर और जिमी नीशम, तो आउट तो यार बहुत अच्छे मतलब लाइन टू लाइन बॉल करी है, मिडल स्टंप के पास रखी है, उससे ना आड़ा टेढ़ा है ना आड़ा कड़ा है। यहाँ पे जिमी नीशम सेंटनर जाते हुए, और यहाँ पे बल्लेबाजी करने आए हैं बॉलर टिम साउदी। उन्नीस ओवर की आखिरी गेंद है ये। New Zealand यहाँ पे 175 रन पे पहुँच चुकी है, छह विकेट के नुकसान पे। उई उई, और आखिरी गेंद पे एक रन ले लिया है। क्या लगता है कि कितने रन होंगे आखिरी ओवर में, कितने रन आएँगे बताओ, कितने रन आएँगे? चलो मैं बता, ओ हो, हो इसी के साथ मेरा फ़ोन स्विच ऑफ हो चुका है। जो बंदी से मैं बात कर रहा था, भगवान भी चाहते हैं कि साले कमेंट्री पे ध्यान दे ले। <laughs> लेकिन आ, क्या कर सकते हैं, तो अब मुझे काम चलाना पड़ेगा हाथों से, मतलब सॉरी यहाँ पे उन्नीस ओवर चुके हैं, फॉरगेट दिस वर्ड। यहाँ पे उन्नीस ओवर हो चुके हैं, वन सेवेंटी सिक्स रन हो चुके हैं, छह विकेट के नुकसान पे। टिम साउदी अभी अभी आए हैं बल्लेबाजी करने। नौ का रन रेट चल रहा है, मेरे को लग रहा है इस ओवर में आएँगे कम से कम दस या पंद्रह रन, दस या पंद्रह रन आएँगे। हाँ इतने ही आएँगे, और कितने आ जाएँगे? <laughs> दस या पंद्रह रन ही आएँगे मेरे हिसाब से तो। बाकी तुम बताओ कितने रन आ सकते हैं आखिरी ओवर में, क्योंकि टीम साउदी तो गेंदबाजी करने बहुत तगड़े हैं। मिचेल मार सकते हैं, मिचेल मारेगा, 150 का स्ट्राइक रेट चल रहा है और टीम साउदी का, और क्योंकि दो चौके मार चुके हैं। और यहाँ पे मार्क एडार बॉलिंग करना है अपना आखिरी ओवर, और ये New Zealand की आखिरा सॉरी Ireland का ये मतलब आखिरी ओवर बीस ओवर समाप्त होने वाले हैं। लास्ट ओवर है, लग रहा है लास्ट ओवर में बीस रन आएँगे, बीस या पंद्रह रन तो पक्का है, वो आना जरूरी है। और मैं आने वाला हूँ तुमसे बात करने कुछ देर में, मजे करेंगे मजे करेंगे मजे करेंगे। अरे यहाँ पे गेंदबाजी शुरू हो गई भैया, यहाँ पे रन ले लिया है, रन ले लिया है, एक रन। देखते हैं अब क्या उन्नीस रन और आएँगे इस ओवर में।
अगली गेंद डालते हुए डार सऊदी को स्ट्राइक पर है वो। मेरा पेट भक्कड़ उपवास कर रखा है मैंने आज। अरे यहाँ पे गेंद वाइड, इतना लंबा इतना लंबा है एडार की। ओ हो हो हो, ये फ़र्स्ट बाउंस थी। बहुत बहुत मतलब यहाँ पे वाइड इशारा कर दिया गया क्योंकि बाउंसर करी है ये उन्होंने। तो यहाँ पे दो रन एक्स्ट्रा मिलते हुए। क्या बात है, क्या बात है। अरे ये नीचे क्यों नहीं हो रहा? या अरे भैया बड़ा ही मुश्किल है। <laughs> अरे एक और सिंगल मिल गया, बाय का सिंगल। क्या लग रहा है मुझे, सट्टा मैच चल तो नहीं रहा। सिंगल इतने रन तो ना देते हैं यार कोई। पहली गेंद वाइड, सॉरी पहली गेंद पे एक रन, दूसरी गेंद वाइड, फिर लेग बाय का सिंगल। मतलब तीन रन आ चुके हैं, दो गेंदें हुई हैं सिर्फ़। आ, मेरा पेट। नौ की नौ में एक विकेट ले चुके हैं दार। ला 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 ला। बंदी है क्या बंदी है बंदी है जाला बल्ला ला ला ला। अड़म भड़म भड़म। मेरे सेंटर आउट हो जाए, सॉरी टीम साड़ी आउट हो जाए। <laughs> New Zealand के यहाँ पे तीसरी गेंद पे कोई रन नहीं आया है। लग रहा है तीन गेंद और बची हैं। मिचल मिचल स्ट्राइक पर है, लग रहा है मुझे, जैसे लग रहा है मुझे। दो चौके नहीं, दो छक्के आएँगे भाई। अच्छा टारगेट देंगे तभी तो मजा आएगा तुम्हें भी और हमें भी, क्योंकि बराबरी का मुकाबला नहीं, बराबरी का नहीं, Ireland Ireland के अगर वो बल्लेबाज चल गए बस वो चलने चाहिए, बाकी का पता नहीं, क्योंकि पूरी की तो पूरी टीम ही खेलती है, पूरी ग्यारह की टीम खेलती है इनकी। ये तो ना एक दो बंदे चले आज खेलते, पूरी ग्यारह की टीम खेलेगी इनकी। यहाँ पे अगली गेंद पे तेजी वाला सिंगल ले ले, तेजी नाल सिंगल ले लिया है। दो रन आ चुके हैं और इसके साथ New Zealand के 181 रन हो चुके हैं। दो गेंदे बचे, सिर्फ़ दो गेंदे। क्या लगता है दो गेंदों में क्या होगा? क्या छक्का या चौका आएगा? सबसे जवाब तेज देने वालों को आईफोन 14 प्रो मिलेगा अपने मम्मी पापा की तरफ़ से, अपने मेरी तरफ़ से। क्या तेरी यहाँ पे एक दो सिंगल ले लिए हैं। अबे छक्का मार दो, 190 बन जाएँगे भाई, 190। बड़म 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 जहा टू जलाल टू, एक छक्का लाल टू। और यहाँ पे मुझे लग रहा है क्या एक और छक्का आएगा आखिरी गेंद पे, अडार की गेंद पे मिचल स्ट्राइक पर है। मुझे लग रहा है जैसे एक छक्का आएगा वैसे मज़ा आएगा ये। बाकी देखते हैं क्या होता है। 190 का टारगेट मिलेगा अगर एक छक्का आ गया तो।
छक्का मार। नहीं, यहाँ पे तेरी बहन का आलू काटूं। यहाँ पे 20 ओवर की समाप्ति के बाद New Zealand के 185 रन हो चुके हैं और मैं आ रहा हूँ। तो मैं स्कोर कार्ड बता दूँ कि अभी मैच में क्या क्या हुआ। तो अगर हम मैच की बात करें, टुई टुई। रुको, तुमसे बात करने आ रहा हूँ, चलो मैं। बस मैं आ रहा हूँ। ओ, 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 हो, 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 हो। बंदी बंदी करते करते मैं हो गया संडे। ना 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 मेरे एक सेकंड बस मैं आया, अभी आ रहा हूँ मैं। आईफोन 14 प्रो मैक्स देने आ रहा हूँ सबको मैं। <laughs> हाँ, आईफोन प्रो मैक्स। सच में यार, सच में लव यू गाइस। और भाई करण भाई के लिए शाउट आउट मार देना, बहुत तगड़ा बंदा है भाई वो, जो इस चैनल का ऑनर है। हमारी जान करण जान और मैं हन्नी, शायद मैं तुम्हारी जान बन सकूँ। <laughs> नहीं नहीं, तुम किसी और की जान हो ना, मेरी जान तो कहीं और है। क्रिकेट टे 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 टे। अरे मैं आ गया हूँ भाई, अब बताओ अपने आज लग। सबसे पहले भाई सबको बाकी पाल लूँगा मैं। <laughs> ओए होए होए, रुको रुको, अरे अरे आओ यार, अब मैं आ गया हूँ, तुम नहीं आ रहे, आओ जल्दी, बातें करेंगे ना। Naina Kumari thanks for all. Sidhu Moosewala, या सिद्धू मूसेवाला लेजेंड ब्रो, लेजेंड, दिल से सल्यूट है उस बंदे को।
लाइव चैट एक सेकंड भाई मैं। अरे मैं आ गया भाई, अब हेलो नहीं करेगा कोई। तो बताइए कैसे हैं यार सब? कौन लगता है कौन जीतेगा, क्या जीतेगा, कौन कैसे जीतेगा? चैट वैट खोलो, हम कर रखी है मैंने ओपन। साठ लोग आए हैं। बताओ।
चाहता कौन तेरा?
अरे यार, कोई बात नहीं करना चाह रहा क्या मुझसे? चलो भाई बढ़िया है और क्या है। हाँ आप इतने दिनों बाद आए हैं तो तुम तो भूल ही गए होगे अपने भाई को। हन्नी भाई को भूल गए तुम। बट चलो कोई बात नहीं। सिद्धू मूसे वाला। चलो अगर बात ही नहीं करनी फिर अब क्या कर सकते हैं? मैं भी खाना आना खा लेता हूँ, फिर मैं भी चलो आता हूँ, थोड़ी देर में आता हूँ, जैसे ही मैं स्टार्ट होगा मैं भी फिर आता हूँ।
और यहाँ पे मैच स्टार्ट हो चुका है भैया। भैया। अबे अब तो आज बात करने यार, ऐसे करोगे तुम? छत्तीस लोग चैट पे हैं। क्या कोई मुझसे बात नहीं करना चाहेगा? चलो बाकी देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे मैच स्टार्ट हो चुका है, पहली गेंद हो चुकी है। और दूसरी गेंद भी हो गई और मैं एप्पल खा रहा हूँ यहाँ पे। यहाँ पे ट्रेंट बॉल बॉल यहाँ पे ट्रेंट बॉल बॉलिंग करने आया है। पहला ही ओवर है और दो गेंद कर चुके हैं और एक रन आ चुका है। और यहाँ पे बल्लेबाजी करना है Ireland की तरफ़ से Paul Stirling and Andrew Balbirnie. क्या एंड्रू बालबिर्नी और पॉल स्ट्रेनिंग ये मैच जीता पाएँगे? 185 का टारगेट है। 118 गेंदें बची है।
मुझे तो लग रहा ये ये रन बना पाएँगे। ये पॉल स्टेरिंग अगर हम स्ट्राइक रेट की बात करें, जितने मुकाबले खेले उन्होंने, रुकिए मैं अभी बताता हूँ। तो पॉल स्टेरिंग अगर इस World Cup की बात करें तो पॉल स्टेरिंग नहीं चले इस World Cup में, बिल्कुल भी नहीं चले, बिल्कुल भी नहीं। हाँ भाई, हम पेस शेलिंग की बात करें, पेस शेलिंग का अगर हम स्ट्राइक रेट की बात करें तो 170 180 के पास ही है, लेकिन कुछ ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन दिखा नहीं पेस शेलिंग की तरफ से। यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हुए सिर्फ एक ही रन दिया है पाँच गेंदों पे। ट्रेंट बोल्ट विकेट लेके जाएँगे पेस ट्रेलिंग और बारबलिन, क्योंकि बारबलिन भी बहुत तगड़ा बल्लेबाज है भाई। अरे अरे देखा, मैंने कहा था ना बारबलिन ने एक करारा चौका जड़ दिया है एक्स्ट्रा कवर की तरफ, बहुत तगड़ा शॉट मारा। आ, स्विंग हो रही थी गेंद, गेंद स्विंग तो अरे अरे, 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 नहीं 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 नहीं, यहाँ पे चेक कर रहा तो छक्का निकला। मैं ज़्यादा एक्साइटेड में बोलता था बातें। बारबली ने बहुत तगड़ा छक्का जड़ दिया भैया, ये है गगन चुम्बी का छक्का। ट्रेंट बोल्ट के पहले ओवर में आया सात रन के साथ एक ओवर की समाप्ति के बाद Ireland के सात रन। अगर हम बात करें इस मैच में, तुम तो बात कर नहीं रहे हो, इसी की बात करनी पड़ेगी फिर। तो यहाँ पे Ireland के सात रन हो चुके हैं। पी स्टिलिंग बारबलिन, पी स्टिलिंग की बात करें World Cup में तो इस World Cup में उन्होंने ग्यारह, चौदह, चौंतीस बस इतने ही रन मारे हैं। अगर हम बारबलिनो की बात करें तो उन्होंने भी छः, छः रन, फिर सिक्सटी टू रन, फिर एक रन, मतलब बारबलिनो, बारबलिनो भी इतने नहीं चले। अगर चले हैं तो टक्कर, टक्कर, टक्कर अच्छा बल्लेबाज है, टक्कर, हाँ टक्कर भी सही चला है। मतलब, मतलब, अ, England, अ, Ireland की बल्लेबाजी भी ऐसी है, काम चलाओ बस ऐसी और कुछ नहीं। अरे यहाँ पे अगली बॉलिंग करने आए हैं सऊदी सऊदी बहुत तगड़े गेंदबाज हैं। पहला ही ओवर डाल रहे हैं, दूसरी गेंद पे कोई रन नहीं। पहली गेंद पे एक रन शिलिंग ने बारबलिन को स्ट्राइक दे दिया है। 120 का स्ट्राइक रेट चल रहा है बारबलिन का। बारबलिन। अगर हम दो गेंदों की बात करें, पहली गेंद बैक ऑफ़ लेंथ गेंद थी स्टम्प के थ्रू। इसको स्ट्रीलिंग ने बहुत अच्छे से पंच करा मिड ऑफ़ की तरफ़ और एक सिंगल चुरा लिया। और दूसरी गेंद की बात करें तो गुड लेंथ की गेंद थी ऑफ़ साइड पे सऊदी की बारबलिन को। बहुत तगड़े से उन्होंने स्लाइड करने, ओपन फेस करने की कोशिश करी, लेकिन तीसरी गेंद पे भी कोई रन नहीं और दूसरी गेंद पे भी कोई रन। वो चाह रहे हैं थोड़ा गैप निकाले बारबलिन और सऊदी की गेंद पे, लेकिन दोनों, लेकिन सऊदी की गेंद इतना आसान नहीं है खेलना, क्योंकि एंगल बनाता है सऊदी का गेंद और गुड लेंथ पे डाल, दो गेंदें हमने जो नोटिस करी मैंने, गुड लेंथ पे डाली है गेंदें और ऑफ़ स्टम्प के पास ही रखा है गेंद को, ना तो मिडल स्टम्प के पास और बिल्कुल सटीक लाइन डल रही है जिससे कि रन को पकड़ सके, क्योंकि एक सौ वन एटी फाइव रन मारने हैं Ireland को और ये दोनों ओपनर आए हैं अभी पी स्टिलिंग और बारबलिन। जैसे मैंने बताया इनका World Cup में कोई खास प्रदर्शन रहा नहीं है कुछ कुछ मैच में रहा है एक एक मैच में रहा है, जैसे पी स्टिलिंग का और बारबलिन का। और यहाँ पे चौथी गेंद डालते हुए गुड लेंथ, देखो तीन गेंद डाली और बिल्कुल सटीक दायरे में डाली है। इसको भी पुश करने की कोशिश करी, लेकिन यहाँ पे वो सफल हो गए और ड्राइव कर दिया मिड ऑफ़ की तरफ़ और एक सिंगल चुरा लिया फुलर गेंद पे। ड्राइव लेंथ की गेंद थी ये, फुल लेंथ फुल लेंथ की, जिसमें ड्राइव आराम से यहाँ पे सिंगल ले लिया बहुत तगड़े तरीके से। Ireland के नौ रन हो चुके हैं। अगली गेंद अगली गेंद सऊदी डालते हुए स्टेरलिंग को। क्या स्टेरलिंग चौका मारेंगे? चौका मारना चाहिए मेरे हिसाब से। क्या स्टेरलिंग चौका मारेंगे? और यहाँ पे अपील की गई है सऊदी की तरफ़ से, लेकिन अंपायर ने मना कर दिया, नॉट आउट करा दिया और यहाँ पे कोई रन नहीं। गुड लेंथ की गेंद, गुड लेंथ और फुल लेंथ की गेंद डाली जा रही है पी स्टिलिंग को और बारबेरिनो को। और यहाँ पे मुझे लग रहा है यहाँ पे रिव्यू ले लिया है पांचवी गेंद पे। मैं ज़्यादा जल्दी बोल रहा हूँ हो जाता है। यहाँ पे लगता है जहाँ रन हो सॉरी मतलब यहाँ पे बैक लेंथ की ग्रेवी थी, शफल करने की कोशिश करी, क्रॉस खेलने की कोशिश करी पी स्टीलिंग ने सऊदी की गेंद पे, लेकिन असंभव रहेगा और अपील यहाँ पे हो गई है। और यहाँ पे देखते हैं क्या ये आउट हो जाएँगे पी स्टीलिंग, लग रहा है आउट हो जाएँगे क्योंकि सऊदी जो लेंथ डाल रहे हैं गुड लेंथ और ऑफ़ स्टंप की लेंथ पे, तो तो आउट ही होंगे। लगता है पहला विकेट गिर जाएगा Ireland का इसी के साथ। देखते हैं क्या होता है, क्या एप्पल खा लो फ्रेंड्स। और यहाँ पे नॉट आउट करार कर दिया गया है पी स्टिलिंग को। थर्ड अंपायर की तरफ़ से अंपायर ने कहा थर्ड अंपायर ने कहा आपने स्टे विद your original decision जो था पहले डिसीज़न लेकिन रिव्यू लेने की कोशिश करी, लग रहा है। और यहाँ पे आउट नहीं हुए पी स्टिरलिंग सऊदी की गेंद पे। Ireland नौ रन पे है। और सऊदी की गेंदबाजी करे इस वर्ल्ड कप में तो सऊदी ने तो क्या मतलब क्या इकनॉमी रही है? क्या इकनॉमी है उनकी? बहुत तगड़ी इकोनॉमी रही है। दस दस की नहीं, दस की नहीं। इकनॉमी अच्छी रही है। दो, तीन तीन, दो, तीन की इकनॉमी जो रही है उनकी, बहुत तगड़ी रही है। जिन्होंने उन्होंने चार विकेटें भी ली हैं, तीन विकेटें भी ली वर्ल्ड कप की बात करें उन्होंने तो कम से कम तीन मैच में ग्यारह विकेटें ली हैं। ये बहुत और यहाँ पे अगली गेंद जो दो, जो अगली गेंद थी वो उस पर लेग बाय का सिंगल ले चुके हैं। Ireland दस रन मार चुके हैं दो ओवर के बाद। अभी मैं शक्ति खत्म हो रही है मेरी। शक्तिमान। हाँ भाई, कोई करेगा बात अब? चलो एक सवाल है। चलो छोड़ो। चलो एक सवाल है, अगर इसका उसने जवाब दिया, उसको आईफोन 14 प्रो मैक्स मेरी तरफ़ से <laughs> गिफ्ट है। चाहिए किसी को? तो उसका सवाल का जवाब देना पड़ेगा पहले। अगर किसी की बंदी छोड़ के जाती है तो आप क्या करोगे? ए, जिम जिम जाओगे? बी, ब्लॉक कर दोगे? सी, गुंडागर्दी पे उतराओगे? या फिर डी, घर पे ही बैठे रहोगे? और यहाँ पे मैच पे बढ़ते हैं, मेरे फालतू की बकवास के क्वेश्चन हो चुके हैं तो यहाँ पे तीसरी गे सॉरी दूसरी गेंद डालते हैं और बॉलिंग करने आए हैं New Zealand की तरफ़ से। ट्रेंट बोल्ट ट्रेंट बोल्ट भाई साहब, ट्रेंट बोल्ट पाँच की इकनॉमी चल रही है पी सीलिंग बल्लेबाजी कर रहे हैं। जहाँ पे दो गेंदों पे कोई रन नहीं है ट्रेंट बोल्ट। ट्रेंट बोल्ट की गेंद एंगल बनाती है, क्योंकि लेफ़्ट आर्म है, लेफ़्ट आर्म की गेंद बहुत तगड़ी एंगल बनाती है, जिससे कि खेलने में बहुत मुश्किल होता है राइट हैंडेड बैट्समैन को, क्योंकि बॉल पड़ के बाहर भी आ सकता है, पड़ के अंदर भी आ सकता है।
यहाँ पे दो रन ले लिए पी स्टीलिंग ने स्ट्राइक अपने पास ही रखा है ट्रेंट बॉल की गेंद पे। गेंद हवा में गई थी, लेकिन गेंद हवा में गई, थोड़ा ऊपर से खेलने की कोशिश करी, कवर के ऊपर से मारने की कोशिश करी, क्योंकि बॉल एंगल बनाती है तो बाहर की तरफ़ जाती है। तो पी शिलिंग ने सोचा कि मैं थोड़ा ऊपर से खेलता हूँ, लेकिन हवा में बॉल थी, लेकिन वो बच गए, चौका नहीं लगा, पहले ही गिर गई गेंद। तीन गेंद हो चुकी है और यहाँ पे दो रन। और यहाँ पे मेरा वाला चौका, मैंने चौका मार, सॉरी मैंने क्यों मारा? यहाँ पे पी शिलिंग ने चौका मार दिया तगड़ा वाला, जो प्रयास उनका पिछली बॉल पे था और ये अगली बॉल पे वो शॉट लग गया बहुत तगड़ा सऊदी की बॉल गेंद पे। बड़ा ही नजाकेदार शॉट मारा है आ, कवर दिशा की तरफ़। जैसे अभी भी कुछ खा कर आए हो। बाकी देखते हैं। अरे भाई क्या करते हैं यार, ये कैसे बंदे हैं, ढंग से चेक भी नहीं करते। और यहाँ पे मैं समझ आता हूँ, यहाँ पे दो रन ही हुए हैं, फील्डर ने गेंद रोक ली और यहाँ पे क्या दो रन ही आए हैं। पावर प्ले चल रहा है। अरे चौका कह सकते हैं हम अगली गेंद पे, तुम कहोगे फिर तुम बार बार बदल जाते हो। अब यहाँ पे चौका लग गया, यहाँ पे अब तो चौका लग गया है भाई, यहाँ पे पांचवी गेंद पे चौका लग गया है। सॉरी अगर मज़ा नहीं आ रहा तो बस आ, समझ सकते हो हमारी हालत, मेरी हालत, सॉरी उसके हालत। यहाँ Ireland के अट्ठारह रन हो चुके हैं, तीसरा ओवर चल रहा है ये। बारबलिन, बारबलिन को स्ट्राइक मिल चुकी है। सौ का दोनों का स्ट्रॉ का स्ट्राइक रेट पहुंच चुका है। दोनों ने एक एक ने छक्का मारा, एक ने चौका मारा है। ट्रेंट बोल्ट का ओवर समाप्त हो चुका है। इसी के साथ तीन ओवर के बाद उन्नीस रन पे पहुंच चुकी है Ireland, लेकिन रिक्वायर्ड रन रेट चाहिए नौ की, लेकिन चल रही है छः की। पावर प्ले में रन नहीं दिख रहे इनके। अगर पावर प्ले की बात करें तो तीन ओवर में तीस रन तो होने चाहिए थे, छः ओवर में कम से कम साठ, तो तब जाके हम लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। <laughs> और यहाँ पे बॉलिंग करने आए हैं फर्गुसन, जिनका ये पहला ही गेंद था। पहली गेंद पे कोई रन नहीं फर्गुसन की, स्टीलिंग बैटिंग कर रहे स्टेरलिंग। बहुत तगड़ा स्विंग डाला भाई फर्गुसन ने, फर्गुसन ने बहुत तगड़ा स्विंग डाला। आगे रख रहे हैं गेंद ताकि विकेट मिले, कोई गलती करे बैट्समैन और विकेट मिले, क्योंकि पावर प्ले चल रहा है, शॉट मारने की कोशिश करेंगे इसलिए आगे रख रहे हैं, स्विंग करा रहे हैं, एंगल बना रहे हैं और ऑफ स्टंप के पास ही रख रहे हैं लाइन को। और अगली गेंद बहुत तगड़ी यॉर्कर डाली ऑफ स्टंप पे फर्गुसन ने पी स्टीलिंग को, और पी स्टीलिंग नहीं खेल पाए। ट्राई करा यॉर्कर, लेकिन अगर ट्राई करते तो आउट हो सकते थे। जहाँ तक मैं जानता हूँ यॉर्कर मैंने भी खेली है, हम्म, <laughs> लेकिन मेरे लग गए थे। अब देखते हैं अगली गेंद पे क्या होगा। क्या पी स्टीलिंग दबाव बना पाएंगे फर्गुसन पे? नहीं, अगली गेंद पे दो रन ले लिया है पी स्टीलिंग ने फर्गुसन की बॉल पे। नहीं, एक रन ले लिया। ये यहाँ एक रन पे आ, एक रन लेके ही संतुष्ट होना पड़ेगा पी स्टेलिंग को, क्योंकि फर्गुसन बहुत तगड़ी थी गेंद में। दो गेंदों की बात करें, दो पहली गेंद स्विंग और दूसरी गेंद यॉर्कर लेंथ की स्विंग हो रहा है गेंद पिच पे। वो मैं कह रहा हूँ ना, बॉल बॉलर डालने की बात है। अब यहाँ पे New Zealand की ऐसी बॉलिंग थी तो उनको विकेट तो लेनी चाहिए। अगर पावर प्ले में विकेट आ जाती है तो बहुत तगड़ा मैच बन सकता है। और यहाँ पे Ireland हारेगी आज। पावर प्ले में कम से कम होने चाहिए चालीस पचास रन, यहाँ तो चार ओवर में बाईस रन चल रहे हैं सिर्फ, मतलब कि छः का छः का रन रेट। नहीं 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 नहीं। और यहाँ पे अगली गेंद पे फर्गुसन फर्गुसन ने बारबलिन को गेंद डाली और उन्होंने दो रन ले लिए हैं, क्योंकि पी स्टीलिंग ने पिछली बॉल पे सिंगल लिया था और स्ट्राइक बारबलिन को दी थी। बैक ऑफ लेंथ की गेंद थी आउटसाइड ऑफ स्टंप की, और यहाँ पे कट करने की कोशिश कट करने की कोशिश करी स्क्वायर की तरफ। डीप बैकवर्ड पॉइंट फील्डर ने पकड़ लिया और यहाँ पे दो रन मार लिए। यहाँ पे अगली गेंद डालते हुए, पांचवी गेंद डालते फर्गुसन बारबलिन को यहाँ पे आसानी से लैंड डिलीवरी बॉल पे आसानी से सिंगल ले लिया। पी स्विंग स्ट्राइक पर आ गया। लास्ट गेंद है ये चौथे ओवर की, सिर्फ तेईस रन हो रहे हैं, दो ओवर बचे सिर्फ पावर प्ले के, सिर्फ पहला ही पावर प्ले दो। और यहाँ पे अगली गेंद पे कोई रन नहीं, नहीं अगली गेंद पे सिंगल जैसे मैंने कहा। और यहाँ पे करारा चौका, फील्डर के पास कोई।
कोई टाइम नहीं था कि उसे ग्रैब पकड़ ले, कर ले, क्योंकि पावर प्ले चल रहा है, बहुत तगड़ा आउटफील्ड है। अगर आउटफील्ड हाँ बहुत तगड़ा आउटफील्ड है। अगर बल्ले से गेंद लगी तो चौका ही जाएगा। नहीं नहीं, यहाँ पे <laughs> डिसीज़न चेंज कर रहा हूँ मैं बहुत तगड़े अपने, लेकिन यहाँ पे तीन रन आ चुके क्योंकि लो फुल टॉस थी, ऑफ़ साइड की गेंद थी, यहाँ पे एक रन, थोड़ी एक रन बचा लिए, तीन रन जाने दिए। चौका हो सकता था, लेकिन फर्गूसन की बॉल पे स्टिर्लिंग ने रन बचा लिए। चार ओवर की समाप्ति पे आयर Ireland के छब्बीस रन। दस का होना चाहिए run rate, require run rate मतलब चालीस रन होना चाहिए चार ओवर में कम से कम। बाकी देखते हैं, अगर ये पावर प्ले में नहीं मार पा रहे तो अगर अगले दस ओवर में कितने मारेंगे? अगर अगले दस ओवर में मान के चलो तो अगले दस ओवर में साठ रन मार पाएँगे सर, अगर ऐसे ही चलता रहा तो। और ओवर स्कोर की बात करें तो इस ओवर में, पिछले ओवर में सिर्फ़ सात रन आया फर्गूसन की गेंद पे। फर्गूसन साउदी बोल्ट बहुत तगड़ी गेंदबाजी कर रहे हैं, दबाव बना रखा है बैट्समैन पे, खोलने का मौका ही नहीं दे रहे हैं। खोलने का मौका मतलब <laughs> मतलब अपने आप को खोलने का मौका ही नहीं दे रहे हैं, बल्लेबाजी करने का कोई मौका नहीं दे रहे हैं, समझ रहे हो? वो मौका की बात करो खोलने की। यहाँ पे परेशान है बहुत पी स्टिलिंग और बारबलिन, क्या वो 185 टारगेट चेस कर पाएगी आ, जो कि New Zealand ने बनाया है। केन विलियमसन बहुत तगड़ा खेले। यहाँ पे अगले यहाँ पे फिर से साउदी आगे बॉलिंग करने स्टिलिंग को, स्टिलिंग स्ट्राइक पर है, यहाँ पे डबल रन ले लिया है, लेंथ डिलीवरी की गेंद एंगल से आई, लेग स्टंप पे आई और यहाँ पे फ्लिक मार के एक नॉन बॉल तगड़ा शॉट मार के डीप स्क्वायर लेग पे डबल रन ले लिया और अपने पास स्ट्राइक रखी है। अगली गेंद भी यही खेलेंगे सऊदी की, शायद ये सऊदी की गेंद समझ रहे हैं सऊदी। और यहाँ पे दूसरी गेंद पे सिंगल ले लिया पी स्टिलिंग ने सऊदी की गेंद पे। दूसरी गेंद पे कोई एक रन, सॉरी तुम बोल रहे हो आज मज़ा नहीं आ रहा ना, क्योंकि है ही ऐसी हालत ख़राब। मतलब कोई बात नहीं, हम करेंगे। बाकी तीसरी गेंद पे यहाँ पे एक रन ले लिया है, तीस रन हो चुके हैं इसके बाद Ireland के। बहुत गंदा स्ट्राइक रेट चल रहा है, छः का स्ट्राइक रेट चल रहा है।
स्लो लेंथ गेंद अंदर आती हुई लेग साइड की तरफ़, लेकिन बैटर बैटर ने मिड विकेट की तरफ़ मारा और यहाँ पे सिंगल दे दिया। सिंगल दे दिया बड़ी आसानी से पी स्टेरिंग को। पी स्टेरिंग देखते हैं अगली बॉल पे क्या करते हैं। और यहाँ पे <laughs> अच्छा गेंद डाला जा रहा है। यहाँ पे पी स्टेरलिंग ने कड़ाकेदार शॉट मार दिया। गुड लाइन की डिलीवरी गुड लाइन की ऑफ़ साइड पे डीप पॉइंट पे एक बहुत तगड़ा चौका मार दिया है। पी स्टेरलिंग ने सऊदी की गेंद पे बहुत अच्छी गेंद थी, थोड़ी स्लो थी लेकिन बहुत तगड़ा चौका मार दिया है। फील्डर नहीं था उस साइड जिस साइड चौका मारा है। गैप बनाया, पैर खोला और <laughs> चौका करारा। और यहाँ पे अगली गेंद सऊदी को, सॉरी सऊदी को नहीं, सॉरी अगली गेंद स्टीरलिंग को। और यहाँ पे डॉट डिलीवरी सोल, ये भी गेंद स्लोअर थी, मिडल स्टम्प के बाद थी, थोड़ी लेग स्टम्प थोड़ा मिडल स्टम्प के साथ थी, लेकिन यहाँ पे वो समर रहे और डिफेंस कर दिया बॉल को। पिछली गेंद पर चौका मारता, थोड़ा टिक के खेल रहे हैं बेस स्टीरलिंग और डॉट डिलीवरी है गेंदबाज की स्टीरलिंग को। चौंतीस रन हो चुके हैं इसी के साथ Ireland के। देखते क्या अगली गेंद पे, क्या अगली गेंद पे चौका आएगा? नहीं जी हाँ, यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा शॉर्ट गेंद रखी सऊदी ने Sri Lanka और यहाँ पे बैकफुट कवर ड्राइव मारा और दो रन ले लिए बहुत तगड़े तरीके से। हम्म बहुत तगड़ा। पाँच ओवर के बाद Ireland के छत्तीस रन हो रहे हैं। मैं ज़्यादा चला नहीं पा रहा ना। तो रन रेट की बात करें तो रन रेट में थोड़ी वृद्धि हुई है, सात की रन रेट हो चुकी है, लेकिन दस की चाहिए। तो समझ रहे हैं पी स्टीलिंग और बारबरी ने अगर हमें दस की रन रेट चाहिए तो हमें कम से कम मारने होंगे, तगड़े रन मारने होंगे। दस, अभी तो सत्तर, अगर मतलब दस ओवर में सात की रन रेट तो सत्तर रन, अगर दस की चली तो सौ रन, लेकिन दस की क्या चलेगी, लेकिन मारना पड़ेगा ना ओवर, पटाना पड़ेगा, बहुत तगड़ा ओवर बनाना पड़ेगा। यहाँ पे पाँच ओवर में छत्तीस रन हो रहे हैं, तो मतलब सात की, सात दशमलव बीस की रन रेट चल रही है। ये हारेगी मैच, Ireland हारेगी वाला मैच। New Zealand तो जाएगी फिर टॉप फोर में जाएगी फिर वो पक्का। यहाँ पे बल बॉलिंग करना है फर्गूसन। फर्गूसन की पहली गेंद ये शॉर्ट डिलीवरी बारबलीन को शॉर्ट डिलीवरी दिया, थोड़ा स्टांस में थोड़ा सा वो मतलब खड़े रह गए, बॉल को जज नहीं करे तो सॉफ्ट हैंड से एक रन ले लिया, चुरा लिया बड़ी तरीके से। और यहाँ पे स्टीलिंग को स्ट्राइक दे दिया है फर्गूसन की गेंद। अब अगली गेंद स्टीलिंग खेलेंगे।
यहाँ पे एक और सिंगल ले लिया है फर्गुसन की गेंद पे स्टिलिंग ने और बारबलिंग स्ट्राइक पर आ गया फर्गुसन की ये बहुत अच्छी ऑफ़ साइड डिलीवरी बॉल। क्या गेंद फेंकी है फर्गुसन ने। फिर स्टिलिंग को सिर्फ़ एक रन आया, सिर्फ़ एक रन। लै खराब हो चुकी क्योंकि हम इतने दिनों से नहीं कर रहे हैं, इसलिए लै खराब हो चुकी माफ़ी चाहेंगे। लेकिन वन थर्टी वाला मैच है और अभी भी मैच है बैक बैश लीग तो देखना ज़रूर मत भूलना। यहाँ पे अगली गेंद डालते हुए फर्गुसन बारबलिन को। ओए बैक ऑफ़ लेंथ की गेंद एंगल आती हुई गेंद और यहाँ पे थोड़ा सा स्वीप शॉट खेल दिया इस पे और यहाँ पे कोई रन नहीं, क्योंकि स्वीप शॉट खेला, अंदर फील्डर खड़ा था, इसके बाद कोई रन नहीं दिया। थर्टी एट रन, फिर रन रेट गिर गया। बहुत धीरे खेल रहे रन रेट। अगर चौका छक्का नहीं मार रहे तो रन रेट गिरता जाएगा। यहाँ पे अगली गेंद लो फुल टॉस, मुझे लग रहा है अच्छा छक्का मारेंगे, नहीं, लेकिन मिस टाइम करा और यहाँ पे मिड ऑफ़ की तरफ़ बॉल फील्डर के हाथ में, कोई रन नहीं और यहाँ पे रन रेट गिरता हुआ Ireland का। विकेट नहीं आ रही, लेकिन रन रेट गिरता हुआ, क्योंकि अगर रन रेट गिरा, क्योंकि 185 रन मारने हैं इन्हें बीस ओवर में, अब तो पंद्रह ओवर बचे मतलब नब्बे, नहीं हम्म अगली गेंद डालते हुए फर्गुसन बारबलिन को। और अगली गेंद गुड लेंथ की गेंद यहाँ पे ऑफ़ स्टंप बारबलिन स्विंग कर दिया सॉरी स्विंग स्विंग बॉल थी और यहाँ पे अक्रॉस द लाइन खेलते मिस कर दिया अक्रॉस द लाइन मतलब गलत पैर निकाला और स्विंग कर दिया स्विंग कराई थी बॉल फर्गुसन ने, लेकिन यहाँ पे कोई रन नहीं फर्गुसन की अगली गेंद बारबलिन को, बारबलिन क्या, और यहाँ पे फुल लेंथ की गेंद बारबलिन को। आउटसाइड की तरफ़ ड्राइव कराने की कोशिश कवर पॉइंट की तरफ़ फील्डर ने पकड़ लिया बहुत तगड़े तरीके से। छठा ओवर समाप्त होने वाला है, यहाँ पे थर्टी एट रन हो रहे हैं, छः की रन रेट, दस की चाहिए अगर लग नहीं रहा Ireland ये मैच जीतेगी। तो यहाँ पे पॉइंट्स बनना New Zealand के मेरे को लग रहा है कि पॉइंट्स बनेंगे बहुत तगड़े New Zealand के और वो टॉप फोर की टीम में बिल्कुल जाएगी। ठीक है, यहाँ पे अगर आखिरी गेंद पे सिंगल ले लिया फर्गुसन की बॉल ने, फर्गुसन की बॉल पे बारबलिन ने फुल लेंथ की गेंद थी ऑफ़ साइड पे, इसे भी ड्राइव करने की कोशिश करी और आसानी से एक सिंगल ले लिया। तो अगले ओवर में बारबलिन खेलेंगे अब। इसी के साथ यहाँ पे छः ओवर की समाप्ति के बाद थर्टी नाइन रन Ireland के।
आज एनर्जी सच में नहीं है भाई। वर्थ वैसी रख लिया है। और लगा लिया अपने, और लगा लिया मैंने अपने। बुर बुर। अरे यार हाँ। Cricket G को सब्सक्राइब कर लेना। और हम अब से रोज आएँगे। वादा है, बस कुछ पंगे अंगे ना हो जाए जो हो रखे थे। और वन थर्टी के सब्सक्राइबर करवा दो यार। यार, करा दो यार। प्लीज़ यार। लड़कियाँ बोलती है ना, तुम सबसे जल्दी करवाओगे तुम तो। और यहाँ पे छः ओवर की की अगर हम बात करें तो थर्टी नाइन रन है। चौके हमें कम देखने को मिले। अब यहाँ पे स्पिनर गेंदबाजी करना है मेरे ख्याल से मिचेल सैंटनर गेंदबाजी करने हाँ हाँ देखे हाँ मिचेल सैंटनर गेंदबाजी करना है बारबलिन को। मिचेल सैंटनर की गेंदबाजी तो मेरे ख्याल से गुड लाइन की तरफ़ ही रहेगी। वो ज़्यादा लेग साइड पे नहीं हिट करते, टारगेट अपना गुड लाइन पे हिट करते हैं। लेकिन पहली गेंद पे सिंगल ले लिया बारबलिन ने स्ट्रिलिन को स्ट्राइक दे दी है। मेरे को लग रहा है दूसरी गेंद में फुल लाइन डालेंगे। राउंड द विकेट बॉलिंग कर रहे हैं तो गेम थोड़ा थोड़ा सा घूमेगा घूमेगा ज़रूर। और यहीं पकड़ लेंगे वो। तो अगली गेंद, और यहाँ पे पी स्टिरलिंग ने बॉलर की गेंद बचा ली थोड़ी। फुलर लेंथ की गेंद थी, ड्राइव की गेंद थी, गैप निकाला, कोई चांस नहीं फील्डर के पास, क्योंकि उस उस दिशा में कोई फील्डर नहीं खड़ा था। बहुत तेज शॉट मारा, 93 किलोमीटर की प्रकार की गेंद थी, लेकिन स्टीलिंग ने बहुत तगड़ा चौका मारा। इसी के साथ Ireland के 44 रन हो चुके हैं। लग रहा है यहाँ पार्टनरशिप बनेगी। ये मैच जिता भी सकता है अगर ट्रैक्टर आया, अगर ट्रैक्टर ही आएगा अगला तो, तो हम जीतेंगे, मतलब ये Ireland जीतेगी, बाकी पता नहीं। अबे यहाँ पे।